हेलो बच्चों, स्वागत है आपका Doubtnut Learn and Fun class 10th के चैनल पे। हम हैं विवेक, आपके maths के भैया, और आज हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं फिर से एक और मजेदार मस्त झकास चैप्टर जिसका नाम है polynomials. स्पेशली आप लोगों की डिमांड पर हम ये चैप्टर लेके आए हैं। मैक्सिमम बच्चों ने बोला था, कमेंट्स लिखे थे, हमने देखे थे, सबके कमेंट्स पढ़े थे, ठीक है। तो बच्चों ने बोला कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन करवा दो, polynomials करवा दो, सर्कल करवा दो, ठीक है। तो पहले polynomials का नंबर पड़ता है तो पहले हम polynomials ही लेके आ गए, ठीक है। polynomials का One Shot रिवीजन देंगे इसी लेक्चर में, सब कुछ polynomials के बारे में बताएंगे कि ए से जेड तक। अब पॉलिनॉमियल से ए से जेड तो होता नहीं है, पी से एस तक होता है, तो पी से एस तक बताएंगे, ठीक है। क्या होता है, कैसे होता है, क्यों होता है, कहां से होता है और क्या क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं आपके इसके, ठीक है। सारे के सारे इंपॉर्टेंट question, सारे के सारे वो क्वेश्चंस लेके आए हैं जो प्रीवियस ईयर पेपर में cbsE बोर्ड ने पीछे पूछे हैं, सैंपल पेपर में क्वेश्चंस दिए गए हैं, एंड साइड बाय साइड आपके लिए बेनिफिट जो देने वाला है केस स्टडी, वहां से भी हम क्वेश्चंस लेके आए हैं आप लोगों के लिए। चलो तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर, बट सबसे पहले इंट्रोडक्शन करवा देते हैं किस चीज का, भाई चैप्टर के अंदर पढ़ाने क्या वाले हैं, ये है आपका टॉपिक। भाई सबसे पहले इंट्रोडक्शन करवाएंगे, उसके बाद जीरोस ऑफ अ polynomials के बारे में बताएंगे, एक आधा क्वेश्चन होगा इसमें। उसके बाद जो कि सबसे इंपॉर्टेंट question आता है और टॉपिक है इस पर्टिकुलर चैप्टर का, वो क्या है, वो है relation between zeros and coefficients of a polynomial. बच्चों याद रखना, ये जो आपका हमने गाइडेंस दी थी उसमें भी हमने बताया था, जो पॉलिनॉमियल चैप्टर है वो सेकंड यूनिट अलजेब्रा का है, और अलजेब्रा अकेली, याद रखना अलजेब्रा अकेला 20 मार्क्स का आता है, और 20 मार्क्स में से पॉलिनॉमियल का जो वेटेज बनता है वो 4 से 6 मार्क्स के बीच में बनता है, ठीक है, 4 से 6 मार्क्स के बीच में बनता है, वेरी करता रहता है ये, ठीक है। तो अकेला चैप्टर जो कि बड़ा इजी, सिंपल और जिसमें एक ही टॉपिक ऐसा है जो क्वेश्चंस दे सकता है, चांसेस होते हैं यहीं से ही question बनता है, या तो 3 मार्क्स का आएगा या फिर 5 मार्क्स का सीधा केस स्टडी दे दिया जाता है, या 2 मार्क्स का एक question और दो दो मार्क, एक एक मार्क्स के 2 question आ जाते हैं इस टॉपिक से। जीरोस ऑफ द पॉलिनॉमियल से भी आते हैं, बट यहां से मैक्सिमम चांसेस होते हैं कि ऑब्जेक्टिव टाइप question पूछे जाते हैं, ऑब्जेक्टिव या फिर एमसीक्यूज। वैसे तो अब एमसीक्यूज हो गया है तो ऑब्जेक्टिव लिखना नाइंसाफी हो गई इसके साथ, ठीक है। जीरो से क्या आता है, एमसीक्यूज क्वेश्चंस आएंगे, और रिलेशन से तो फिर आप लोगों को पता ही है क्या आते हैं क्या नहीं आते हैं। चलो स्टार्ट करते हैं आज का चैप्टर इंट्रोडक्शन के साथ। तो जैसा कि चैप्टर का नाम है पॉलिनॉमियल, तो पॉलिनॉमियल होता क्या है?
दिखता कैसा है, लगता कैसा है, मतलब है क्या। तो अगर सीधी भाषा में, सिंपल भाषा में इसको आप लोगों को समझाया जाए तो वो कैसा होगा भाई, वो होगा a n x to the power n plus a n minus one into x to the power n minus one plus a n minus two into x to the power n minus two plus dash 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 up to आखिरी जो हो जाएगा वो क्या होगा, a इंटू एक्स प्लस में ए नॉट, प्लस में ए नॉट। ये क्या है, ये आपका पॉलिनोमियल है जिसमें होता क्या है, वेरिएबल का कॉम्बिनेशन, कॉन्स्टेंट्स का कॉम्बिनेशन एंड कोफिशिएंट्स का कॉम्बिनेशन किसके साथ बनाया गया है, किसके साथ बनाया गया है, ये ऑपरेशंस के साथ बनाया गया है। सिंपल भाषा में बोले तो पॉलिनोमियल क्या है आपका, पॉलिनोमियल क्या है, combinations of variables and constants and coefficients and and operations, जिनको प्रॉपर तरीके से एडजस्ट किया जाता है, जिनको हम नॉर्मल डेफिनेशन, नॉर्मल वे में भी आपको डिफाइन करेंगे कि एक्चुअल डेफिनेशन होती क्या है। बट उससे पहले कुछ बच्चों का डाउट होगा कि सर ये वेरिएबल क्या होता है, ये कांस्टेंट क्या होता है, ये कोफिशिएंट क्या होता है। तीन चार चीजें हैं। सबसे पहले बात करते हैं वेरिएबल की, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं वेरिएबल की। वेरिएबल क्या होता है, वेरिएबल होता है इस पर्टिकुलर question में, इस पर्टिकुलर question में x is a variable. X क्या है, वेरिएबल, मतलब इसकी वैल्यू आपकी चेंज होती रहेगी constant question to question. Variable का मतलब क्या है, जो वेरी करता रहता है, जो क्या करता रहता है, वेरी करता रहता है, उसे बोला जाता है वेरिएबल। अब वेरिएबल के बाद क्या बोला हमने, कांस्टेंट। कांस्टेंट क्या होता है, अब कांस्टेंट होता है जो अकेला लिखा गया हो, जो अपने दम पे खड़ा हो, जो कि बिल्कुल अपना स्टैंड ले सकता हो, ठीक है, जो कि क्या बोले, मैं यहां टू हूं तो नेक्स्ट question में भी टू रहूंगा, यहां मैं हंड्रेड हूं तो नेक्स्ट question में भी हंड्रेड ही रहूंगा, उसे बोलते हैं कांस्टेंट, जो बिल्कुल डंके की चोट पे ऐसा खड़ा रहता है, ठीक है। इसमें क्या है कांस्टेंट, ये ए नॉट क्या है, कांस्टेंट क्या है, ए नॉट. उसके बाद क्या आता है, कोफिशिएंट। अब कोफिशिएंट तो मैक्सिमम बच्चे जानते ही होंगे, जब आपको पता ही लग गया है कि भाई variable, constant and coefficient. Coefficient क्या होता है भाई, जो वेरिएबल के आगे मल्टीप्लाई है, जो वेरिएबल के आगे, मतलब अगर हम x की पावर n का कोफिशिएंट देखें तो वो क्या है, a n, ठीक है। ऐसे ही x का कोफिशिएंट देखें तो वो क्या है, a one, ये वन है यहां पे, ये क्या है, ये कुछ ऐसा है a वन इंटू एक्स, क्या है x का कोफिशिएंट, ए वन। तो कोफिशिएंट, वेरिएबल एंड कॉन्स्टेंट्स के बारे में अगर आप समझ गए हैं तब ये डेफिनेशन भी समझ जाएंगे, जो कि बड़ी ही प्यारी और बड़े ही सरल तरीके, सिंपल वे में लिख रखी है, जिसमें नॉर्मल क्या है, सिंपल भाषा का प्रयोग कर रखा है, सिंपल लैंग्वेज का यूज किया गया है। क्या है पॉलिनोमियल? पॉलिनोमियल क्या होता है? एक एक्सप्रेशन होता है। किस चीज का? कॉम्बिनेशन का। कौन से कॉम्बिनेशन का? वेरिएबल का। वेरिएबल क्या होता है बता दिया। फिर उसके बाद वेरिएबल का क्या है? कांस्टेंट का। कांस्टेंट क्या है बता दिया, कांस्टेंट क्या होता है। उसके बाद क्या है? एक्सपोनेंट्स का, ठीक है, एक्सपोनेंट जैसे x की पावर n, x की पावर n minus one, इन सब का, ठीक है, जो कि क्या होता है, किससे बना होता है? मैथमेटिकल ऑपरेशन से बना होता है। अब मैथमेटिकल ऑपरेशंस भी बता दिए हैं सिंपल सिंपल लैंग्वेज में। क्या होते हैं mathematical operations? Addition, subtraction, multiplication and आखिरी क्या है? डिवीजन। ठीक है, पॉलिनोमियल क्या होता है? इन सब का कॉम्बिनेशन होता है जिसको मैथमेटिकल ऑपरेशन क्या करता है? बांध के रखता है, इसे जकड़ के रखता है, ठीक है, उसे बोलते हैं हम पॉलिनोमियल। एग्जाम्पल के तौर पे ये, और अगर एग्जाम्पल देना चाहो, सिंपल भाषा में एग्जाम्पल देना चाहो तो पॉलिनोमियल का फॉर एग्जाम्पल करके हम लिखेंगे, फॉर एग्जाम्पल करके पहला थ्री, ये भी आपका क्या है? पॉलिनोमियल ही है, ठीक है। इसके बाद अगर मैंने लिखा सिक्स एक्स प्लस नाइन, ये भी पॉलिनोमियल है। अच्छा नाइन मत लिखो, यहां लिख दो प्लस में सेवन, ठीक है। अगला हमने लिखा ए एक्स स्क्वायर प्लस में थ्री एक्स प्लस में टू, ये भी पॉलिनोमियल है, ये भी क्या है? ये सब पॉलिनोमियल है। अच्छा इसके बाद एक और बड़ा वाला लिख देते हैं, सबसे बड़ा वाला भाई बंधु इसका, x की पावर हंड्रेड प्लस में नाइन की पावर नाइन इंटू एक्स की पावर नाइनटी प्लस में थाउजेंड इंटू एक्स की पावर टू प्लस में नाइन, इसको भी क्या बोलते हैं? इसको भी पॉलिनोमियल बोलेंगे। इसको भी क्या बोलेंगे? पॉलिनोमियल बोलेंगे। अब polynomials के बारे में अगर समझ आ गई है बात, चैप्टर का नाम ही है polynomials, आपको पता तो होना चाहिए कि भाई ना चैप्टर का नाम पॉलिनोमियल है, पॉलिनोमियल का मतलब क्या होता है, करेक्ट। अच्छा चलो आगे बढ़ते हैं। अब आगे अगर बढ़ते हैं तो यहां पे हम बोल रहे हैं डेफिनेशन में अगर याद हो एक्सपोनेंट्स, ये है एक्सपोनेंट, सबका मतलब बता दिया, एक्सपोनेंट्स का यहां पे मतलब नहीं बताया। अब होता क्या है, जैसे ये पॉलिनोमियल, ये पॉलिनोमियल, ये पॉलिनोमियल, ये पॉलिनोमियल है, यहां पे क्या हो रहा है, डिफरेंट डिफरेंट एक्स की वैल्यूज की पावर आ रही है, एक्स की पावर्स आ रही हैं। कहीं पे एक्स है ही नहीं, कहीं पे एक्स की पावर वन है, कहीं पे टू है, कहीं पे हंड्रेड है, कहीं पे हंड्रेड है, कहीं पे कुछ है, कहीं पे कुछ है। जैसे यहां पे क्या है, x to the power n है, यहां क्या है, x to the power n है। तो ये एक्सपोनेंट्स डिसाइड क्या करते हैं, मतलब पावर कब डिसाइड होगी भाई, हमें कैसे समझ आएगा कि यार पावर वन रखनी है कि पावर टू रखनी है कि पावर थ्री रखनी है कि पावर फोर रखनी है। अब ये पावर है क्या इस पॉलिनोमियल में, काम क्या कर रही है, ये बताती है आपका डिग्री ऑफ अ पॉलिनोमियल। ये क्या बताती है, ये बताती है सिंपल भाषा में degree of a polynomial. Polynomial की डिग्री क्या है। अब ये डिग्री है क्या, मतलब किसी भी पॉलिनोमियल की जो हाईएस्ट पावर होगी, कहां है हाईएस्ट, द हाईएस्ट पावर, ठीक है। कोई भी पॉलिनोमियल है, कोई भी एक्स वाई जेड कोई भी पॉलिनोमियल है, उसकी जो हाईएस्ट पावर होती है, हाईएस्ट, उसे बोला जाता है डिग्री ऑफ अ पॉलिनोमियल। उसे क्या बोला जाता है? Degree of a polynomial. For example, example के तौर पे और कुछ एग्जांपल्स लेते हैं आप लोगों के लिए। एक पॉलिनोमियल लिया है हमने px, उसको हमने बोला ये है x की पावर फोर प्लस में x to the power nine plus में x प्लस में थ्री हंड्रेड। ठीक है, ये क्या है? एक पॉलिनोमियल है, वन वेरिएबल पॉलिनोमियल है, जिसमें हमने क्या बोला है, ये पॉलिनोमियल है जिसकी मैक्स, सुनना, मैक्सिमम पावर, मैक्सिमम पावर यहां पे किसकी है? मैक्सिमम पावर है इसकी, क्या है? नाइन है। तो इस पॉलिनोमियल की डिग्री क्या होगी? इस पॉलिनोमियल की डिग्री होगी नौ। इस पॉलिनोमियल की डिग्री क्या होगी? नौ। ऐसे ही डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में on the basis of degree of a polynomials, polynomials को डिवाइड किया जाता है। जैसे कि अब यहां सीधा हमने नौ बता दी, स्टार्टिंग कहां से होगी? स्टार्टिंग तो जीरो से ही होती है भाई। ऐसा पॉलिनोमियल जिसकी डिग्री क्या हो? जीरो हो, उसे क्या बोला जाता है? उसे बोला जाता है जीरो पॉलिनोमियल। ठीक है, ऐसा पॉलिनोमियल, ये क्या है, इसकी डिग्री क्या है? इसकी डिग्री है जीरो। ठीक है, और यहां पे एक और आप लोगों की इंफॉर्मेशन, इफ, अच्छा एग्जाम्पल के तौर पे समझाते हैं। एग्जाम्पल जैसे जहां two hundred three sixty nine by seven, ठीक है, ये सब क्या है? ये सब भी पॉलिनोमियल है। आप बोलोगे सर इसमें तो आपका वो वही वेरिएबल ही नहीं है, इसमें क्या है? वेरिएबल ही नहीं है। मैं बोलूंगा है बच्चे, वेरिएबल है, यहां वेरिएबल है। हमने बोला अगर आप टू को बोलो, टू को आप ऐसे लिख सकते हो टू इंटू एक्स की पावर जीरो, टू इंटू एक्स की पावर जीरो, ये एक्स की पावर जीरो क्या हो जाएगा? वन। तो ऐसा पॉलिनोमियल जिसकी डिग्री क्या होती है? जीरो, या जिसका वेरिएबल ही नहीं है, सिर्फ कांस्टेंट टर्म है, उसको बोला जाता है जीरो पॉलिनोमियल। उसको क्या बोला जाता है? जीरो पॉलिनोमियल, जहां पे सिर्फ और सिर्फ कांस्टेंट होता है, सिर्फ और सिर्फ क्या होता है? कांस्टेंट होता है। ठीक है, उसके बाद लीनियर पॉलिनोमियल, जीरो पॉलिनोमियल के बाद आपका आता है लीनियर पॉलिनोमियल। लीनियर पॉलिनोमियल जहां पे डिग्री क्या हो जाएगी भाई? डिग्री जहां पे वन हो जाएगी, जैसे थ्री एक्स प्लस फाइव। ठीक है, एक अच्छा दूसरा एग्जांपल इसका आप दे सकते हो कि x plus nine by six. ठीक है, कोई सा भी एग्जांपल। अब हम एक्स एक्स ले रहे हैं, आप बोल सकते हो भाई ए प्लस वन, हाँ जी बिल्कुल ये भी पॉलिनोमियल है, इसमें वेरिएबल क्या है? इसमें वेरिएबल ए है। ठीक है, जीरो पॉलिनोमियल क्या होता है? जीरो पॉलिनोमियल जहां पे डिग्री जीरो होती है, लीनियर पॉलिनोमियल जहां पे डिग्री वन होती है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल जहां पे डिग्री क्या होती है? टू होती है। क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल जहां पे डिग्री क्या होती है? टू होती है। और ये आपको पता होना चाहिए क्योंकि ये आपका सिलेबस है, ये आपके सिलेबस में है और ये आपके वाइवा में पूछा जा सकता है। ठीक है, टीचर्स पूछ सकती हैं भाई क्वाड्रेटिक polynomials का सब कुछ ही है वैसे बुक में, ठीक है, बट होता क्या है? ऐसा पॉलिनोमियल जो कि ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी एक्स प्लस में सी की फॉर्म में होता है, जहां पे ए जीरो नहीं हो सकता, बाकी ए क्या है, जीरो नहीं हो सकता, बाकी ए बी सी कुछ भी हो सकते हैं, कैनी any real number. B zero हो सकता है, सी जीरो हो सकता है, बट ए जीरो नहीं हो सकता, इस फॉर्म में हो सकता है। क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल क्या होता है, a x square plus b x plus c, जहां पे a not equal to zero, a b c सारे के सारे रियल नंबर हैं, कुछ भी रियल, रूट में भी हो सकता है, रूट में भी हो सकता है, उसे बोलते हैं क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। डिग्री क्या है, टू। क्यूबिक पॉलिनोमियल जहां डिग्री क्या हो जाती है, थ्री। अब ये वाला कंडीशन कैसे बनेगी भाई, ये बन जाएगा ए एक्स क्यूब प्लस में बी एक्स स्क्वायर प्लस में सी एक्स प्लस में डी इज डी, जहां पे ए क्या है, फिर से जीरो नहीं है, बाकी ए बी सी डी क्या है, सारे रियल हैं, A B C and D ये सब क्या है, सारे के सारे रियल नंबर हैं, सारे के सारे क्या है, रियल नंबर है। अब सिंपल भाषा में अगर हम समझाएं, फटाफट इसको रैप अप करते हैं, सीधे टॉपिक पे जाएंगे अब, ठीक है। सिंपल भाषा में अगर समझाएं तो पॉलिनोमियल को दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, ये आपने पढ़ा है बट फिर भी आना चाहिए, थोड़ा बहुत आना चाहिए, कुछ बच्चे भूल गए होंगे। polynomials के types on the basis of on the basis of degree, अगर डिग्री के बेसिस पे हम क्लासिफाई करते हैं तो क्या क्या होता है, और अगर on the basis of number of terms, number of terms करते हैं तो क्या क्या होते हैं हमारे polynomials. तो सबसे पहले अगर हम बात करें on the basis of terms, तो on the basis of terms monomial, binomial, trinomial. Monomial मतलब जिसके पास सिर्फ एक ही टर्म है, सिर्फ एक टर्म। बाइनोमियल जैसा कि वर्ड बता रहा है, बाई मतलब दो, ट्राइनोमियल मतलब जिसके पास तीन टर्म्स होती हैं। ये आपके नाइन्थ के सिलेबस में था। छोटा सा इंट्रोडक्शन करवाना है, सिंपल सा बताना है कि भाई होता क्या है। अगर आपका आ, भाई टीचर पूछे, वाइवा ले या पूछे, क्रॉस question करे आपसे कि भाई क्या होता है मोनोमियल, क्या होता है बाइनोमियल, क्या होता है, तो आप क्या ये बोलोगे भाई हमने तो पढ़ा ही नहीं, नाइन्थ में पढ़ा था, नाइन्थ में पूछते, टेंथ में क्यों पूछ रहे हो, ऐसा थोड़ी बोलोगे। ऐसे बता दो सीधा कि भाई हाँ भाई हमें पढ़ाया था, विवेक भैया थे जो लर्न एंड फन में पढ़ाते थे, उन्होंने बताया था कि भाई on the basis of on the basis of terms बताए थे, भाई तीन होते थे, ये तीन होते हैं जो कि बता दिए क्या होते हैं, मोनोमियल एक टर्म, बाइनोमियल दो टर्म, ट्राइनोमियल तीन टर्म्स, ठीक है। Similarly on the basis of degree, degree के बेसिस पे अभी अभी हमने बताया है भाई जीरो पॉलिनोमियल जिसकी डिग्री क्या हो, डिग्री जिसकी zero, linear polynomial degree maximum क्या हो वन, उसके बाद क्वाड्रेटिक जिसकी डिग्री क्या हो टू, एंड क्यूबिक जिसकी डिग्री क्या हो तीन, जिसकी डिग्री क्या हो तीन हो। अच्छा इसको और क्लासिफाई करेंगे, ये आपके सिलेबस में है, ये नाइन्थ में था, पता होना चाहिए था, बट ठीक है ओवरव्यू करवा रहे हैं, ठीक है। अब इसको थोड़ा और क्लासिफाई करेंगे, सीधा सीधा चार्ट है आपका, सीधा सीधा चार्ट है। अब कोई भी पूछे भाई क्या है भाई जिसकी डिग्री जीरो उसको क्या बोला जाता है? नॉन जीरो कांस्टेंट पॉलिनोमियल। जिसकी डिग्री वन हो उसको क्या बोला जाता है? लीनियर पॉलिनोमियल। जिसकी डिग्री टू उसको क्या बोला जाता है? क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। तीन डिग्री वाला क्यूबिक पॉलिनोमियल, फोर डिग्री वाला क्वाड्रिक या फिर बाय क्वाड्रेटिक। ये मैक्सिमम बच्चों ने नाम सुन रखा होगा बाय क्वाड्रेटिक का। बाय क्वाड्रेटिक का मैक्सिमम बच्चों ने नाम सुन रखा होगा कि जिसकी डिग्री फोर होती है उसे क्या बोला जाता है, कौन सा पॉलिनोमियल होता है, वो बाय क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल होता है। S C five, S C six, S C seven, S C eight, S C nine और एस सी टेन। ठीक है, quintic, hexic, heptic, octic, nonic and decic. ठीक है, और सिक्स और सेवन को दूसरा नाम भी होता है हेक्सिक एंड हैप्टिक। ठीक है, ये आप लोगों को पता होना चाहिए। ठीक है, एडिशनल नॉलेज है। ठीक है, ये आपकी एडिशनल नॉलेज है। बाय चांस अगर टीचर पूछता है कि भाई हाँ भाई पता है क्या, तो आप बोल सकते हो यार जी बिल्कुल पता है, बताया था, एक भैया थे हमारे, उन्होंने सब बताया था। ठीक है, फंडा क्लियर है सबको। ये था आपका बेसिक polynomials के बारे में, इंट्रोडक्शन polynomials के बारे में, टाइप्स ऑफ polynomials के बारे में। अब पॉलिनोमियल की थोड़ी सी एनालिसिस करते हैं, थोड़ा सा जांच पड़ताल करते हैं पॉलिनोमियल के अंदर ही। तो सबसे पहले अगर हम बात करें पॉलिनोमियल, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल की बात करते हैं, क्योंकि क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल हमारे सिलेबस में है। तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल क्या होता है, वो इस फॉर्म में होता है। किस फॉर्म में? A into x square plus में b इंटू एक्स प्लस में c की फॉर्म में होता है, जहां पे a not equal to zero होता है, थोड़ी देर पहले ही बताया है, ठीक है। और बाकी b, c या फिर a सब क्या होते हैं, रियल नंबर होते हैं। A पे छोटी सी एक कंडीशन लगी होती है कि a zero के बराबर नहीं होना चाहिए, बाकी तो ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल होता है। क्या होता है? क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल होता है। अच्छा, यहीं से हमें याद आया, हमने क्वाड्रेटिक इक्वेशन भी करी है। एक बच्चे ने हमसे पूछ बोला था कि सर क्वाड्रेटिक इक्वेशन का ना oneshot दे दो। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन का oneshot इसलिए नहीं लेके आए क्योंकि क्वाड्रेटिक इक्वेशन से पहले पॉलिनोमियल होना चाहिए, और पॉलिनोमियल भी बहुत सारे बच्चों ने बोला था। अब जब तक आपको पॉलिनोमियल चीज समझ नहीं आएगी तब तक क्वाड्रेटिक इक्वेशन पे कैसे जाओगे, ठीक है। अब आप ऐसा बोल रहे हो कि सर टेन की टेबल करवा दो, अच्छा टेन की टेबल तो ज्यादा इजी है, ट्वेल्व की टेबल करवा दो, ट्वेल्व की टेबल से पहले नाइन की टेबल तो समझानी पड़ेगी ना, और वही चीज है, नाइन की टेबल समझा रहे हैं, नाइन की टेबल भी इजी है, ट्वेल्व की भी इजी है, ठीक है। चलिए, तो अब ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल से क्वाड्रेटिक इक्वेशन कैसे बनती है उसका सफर बता रहे हैं आपको, उसकी जर्नी बता रहे हैं, ठीक है। अब ये एक्चुअल में क्या है, ये है क्वाड्रेटिक क्यूपी, ये क्या है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। अब ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल क्वाड्रेटिक इक्वेशन कब बनता है, जब इस पे A x square plus b x plus c, इसको हम क्या बोल दें, जीरो बोल दें। कंडीशन फिर वही कि a not equal to zero है। क्या हो जाए, जब ये आपका क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल इक्वल्स टू जीरो हो जाए तो उसको बोला जाता है क्वाड्रेटिक, क्वाड्रेटिक इक्वेशन। तब इसको क्या बोला जाएगा, क्यू ई। तब इसको क्या बोला जाएगा, इसको बोला जाएगा क्यू ई, क्वाड्रेटिक इक्वेशन। ठीक है, और ये लिखा भी है बड़े-बड़े अक्षरों में, when a equation, when the ओ, जो ये पॉलिनोमियल है ये किसके बराबर हो जाए, इक्वल्स टू जीरो हो जाता है, तब इसे क्वाड्रेटिक इक्वेशन बोला जाता है। यहां से नींव रखी जाती है क्वाड्रेटिक इक्वेशन की, यहां से नींव रखी जाती है क्वाड्रेटिक इक्वेशन की। तो ये one of the important topic है। ठीक है, ठीक है, क्लियर है। अब बढ़ते हैं रिलेशनशिप की ओर, बट रिलेशनशिप से पे जाने से पहले, ठीक है, रिलेशनशिप पे जाने से पहले जरा ये वाला question कर लेते हैं जीरोस के बारे में। भाई जीरोस ऑफ द पॉलिनोमियल होता क्या है, अब तक जीरोस के बारे में हमने कुछ भी डिस्कस नहीं किया है ना, जीरोस के बारे में रत्ती भर डिस्कशन नहीं करी, समझा देते हैं जीरोस क्या होते हैं। जीरोस ऑफ अ पॉलिनोमियल बारे में किसकी बात हो रही है, ये बात कर रहे हैं हम, थोड़ा सा दूसरा पेन लेते हैं ताकि आपको क्लियर हो जाए। जीरोस ऑफ द पॉलिनोमियल, ठीक है, अब इसका मतलब क्या होता है, जीरोस ऑफ द पॉलिनोमियल का मतलब होता है ऐसी एक्स की वैल्यू, सुनना ध्यान से, ऐसी एक्स की वैल्यू जब हम उस इक्वेशन में या पॉलिनोमियल में पुट करें तो वो पॉलिनोमियल जीरो के बराबर हो जाए। वो क्या हो जाए, किसके बराबर हो जाए, जीरो के बराबर हो जाए। या फिर सिंपल सीधी भाषा में बात करो कि जीरोस का मतलब होता है कि ऐसा पॉलिनोमियल जब वो x जीरो के बराबर हो रहा है, या सिंपल भाषा में जब कर्व आपका x एक्सिस पे कट करता है, जब कोई भी एक्स वाई जेड कर्व, ठीक है, वो x एक्सिस पे कट कर रहा है तो वो उसका जीरो है। अब कैसे पता लगे भाई कितने जीरोस हैं, जितनी बार x एक्सिस को कट करेगा उतने जीरो हैं। वही ये question है आपकी स्क्रीन पर। question क्या है, the graphs of y is equals to p x. Graph given है, तीन पार्ट्स हैं, थ्री पार्ट्स हैं। हमें बोला है फिगर गिवन है और हमें क्या बताना है, नंबर ऑफ जीरोस के बारे में बताना है, नंबर ऑफ जीरोस के बारे में बताना है, तीनों के बारे में डिस्कशन करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं इसकी। तो ये जो ग्राफ है, जैसा कि अभी अभी हमने बताया, जीरो का मतलब क्या होता है, एक्स एक्सिस को कितनी बार कट कर रहा है। ये है यहां पे एक्स एक्सिस, कितनी बार कट कर रहा है, जीरो बार। तो इसके जीरोस कितने होंगे भाई, होंगे ही नहीं। इसके जीरोस क्या होंगे, नो जीरो, कोई जीरो नहीं होगा इसका, कोई भी जीरो नहीं होगा, क्योंकि ये एक्स एक्सिस को कट ही नहीं कर रहा, वाई एक्सिस को कट कर रहा है। तो ऐसे मत बोलना ना भाई वाई एक्सिस को कट कर रहा है तो एक जीरो नहीं। जीरोस का मतलब होता है कि एक्स की ऐसी कुछ स्पेसिफिक वैल्यू, एक्स की ऐसी कोई स्पेसिफिक वैल्यू जब हम किसी पॉलिनोमियल में पुट करें तो उस पॉलिनोमियल की वैल्यू क्या आ जाए, जीरो के बराबर आ जाए। उस पॉलिनोमियल की वैल्यू क्या आ जाए, जीरो के बराबर आ जाए, तो उससे बोला जाता है, इसको बोला जाएगा zero of that particular polynomial. तो इस केस में कोई ऐसा पॉइंट नहीं है। बट अगर नेक्स्ट की बात करें तो यहां पे अगर आप ध्यान दो तो करीबन करीबन कितने पॉइंट्स हैं, ये देखो एक दो तीन और चार, एक्स एक्सिस को कितनी बार कट कर रहा है भाई? चार बार कट कर रहा है। कितनी बार कट कर रहा है? चार बार। तो इसके कितने जीरो होंगे? इसके होंगे चार जीरोस। ठीक है, कितने जीरोस होंगे भाई? ये ये कहां काम आएगा? ये आपका केस स्टडी में काम आएगा। ठीक है, कितने जीरोस होंगे? चार जीरोस होंगे। ऐसे इसके, ऐसे इसके बता देना, सिंपल, ये आप खुद करो। ठीक है, योरसेल्फ वाला question, एक बार, एक ही बार कट कर रहा है, यहां पे एक बार कट कर रहा है, वो भी यहां कट कर रहा है। ठीक है, थोड़ा सा शायद टेढ़ा लगा दिया, यहां कट कर रहा है। ठीक है, योरसेल्फ वाला भी नहीं बचा अब तो, ये इधर कट कर रहा है, सिर्फ एक जगह कट कर रहा है, सिर्फ एक जगह कट कर रहा है, तो इसके कितने जीरोस होंगे भाई? इस पर्टिकुलर कर्व के सिर्फ एक ही जीरो होगा। आया समझ? क्लियर सबको अच्छे से? हाँ जी, अब आते हैं आपके मेन टॉपिक पे, मुद्दे पे आते हैं। अब मुद्दे पे आते हैं, सीधा सीधा इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक पे। ठीक है, इसको वैसे स्टार नहीं लगाया यहां पे हमने, बट फिर भी लगाना चाहिए था, और इसको स्टार कम से कम चार का देना चाहिए। फोर स्टार टॉपिक है, ये टॉपिक है फोर स्टारर का। अब इस टॉपिक में होता क्या है, ये बताता है zeros and coefficients of a polynomials के बीच में रिलेशन, क्या रिलेशन होता है। ठीक है, अब बेसिकली जो आपका केस स्टडी होता है वो क्या होता है, अच्छा जो जो टॉपिक है इसमें होता क्या है, जैसे कोई भी एक पॉलिनोमियल है ax plus b, ax plus b, ये क्या है, लीनियर पॉलिनोमियल। ऐसी ax square plus bx plus c, ठीक है, ऐसे ही ax cube plus bx square plus में cx plus में d, ठीक है, ये सब क्या है आपके polynomials हैं। अब इसकी डिग्री कितनी है, इसकी डिग्री है वन, ये है डिग्री, ये क्या है डिग्री, इसकी डिग्री कितनी है वन, तो इसके जीरोस कितने होंगे, इसके जीरोस होंगे एक, मतलब डिग्री डिसाइड करती है कि कितने जीरोस होंगे। समझ आया, डिग्री डिसाइड करती है कि कितने जीरोस होंगे। जैसे कि लीनियर पॉलिनोमियल है, डिग्री क्या है इसकी, डिग्री बताया है, डिग्री ऑफ जीरो क्या होती है, वेरिएबल की मैक्सिमम पावर, जो कि क्या है इसमें वन है, तो डिग्री कितनी वन, जीरोस कितने वन। ऐसे ही ये क्या है, ये लीनियर है, ये क्वाड्रेटिक है, ये क्यूबिक है। ठीक है, क्वाड्रेटिक में डिग्री क्या है टू, और जीरो कितने होंगे भाई, दो जीरो होंगे। सिमिलरली क्यूबिक में डिग्री कितनी है तीन, तो जीरो कितने होंगे भाई, तीन जीरो होंगे। डिग्री क्या है तीन, जीरोस कितने होंगे तीन। ये समझने की जरूरत है आपको। ठीक है, एक बार आपको समझ आ गया कि भाई कितने जीरोस होंगे, ठीक है, क्या डिग्री है, डिग्री क्या होती है, मैक्सिमम, मैक्सिमम वेरिएबल की पावर है क्या, वेरिएबल क्या है यहां पे एक्स, ठीक है, और एक्स की मैक्सिमम पावर क्या है भाई टू है, इधर वन है और इधर थ्री है। ठीक है, अब जब हमें पता लग ही गया है कि भाई जीरोस कैसे पता लगेंगे, डिग्री से पता लगेंगे, और डिग्री पता लगेगी वो भी पता है कैसे पता लगेगी। तो चलो आओ सबसे पहले डिस्कशन करते हैं क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के बारे में। क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बहुत बार बता दिया, अब तो आप लोगों को भी रट गया होगा कि क्या होता है, कैसे होता है, क्यों होता है। <clears throat> ठीक है, a not equal to zero है। अब जैसा कि क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है, इसकी डिग्री क्या है, टू है, तो इसके नंबर ऑफ जीरोस कितने होंगे भाई, दो ही होंगे। कितने होंगे, दो। तो यहां हम ये बोलते हैं कि अल्फा एंड बीटा, हम क्या बोलते हैं, alpha and beta are the zeros of the polynomial. क्या है, जीरोस ऑफ द पॉलिनोमियल। ये क्या है, जीरोस ऑफ द पॉलिनोमियल है, ठीक है, द। अच्छा ठीक है, अगर अल्फा और beta zeros of the polynomial है तो क्या, तो यहां से दो रिलेशन निकलते हैं। क्या रिलेशन निकलते हैं, देखो अल्फा और बीटा है, इसमें हम क्या कर सकते हैं, या तो एडिशन, ठीक है, या सब्ट्रैक्शन, या मल्टीप्लिकेशन, या डिवीजन, ठीक है, चार, सॉरी दो नहीं चार चीजें, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन या फिर डिवीजन, चार चीजें कर सकते हैं। बट जब रिलेशन निकालने की बात होती है तो वहां पे आती हैं दो चीजें। पहला होता है कि अल्फा प्लस बीटा, ये किसके बराबर होता है, माइनस का बी बाय ए के बराबर होता है। किसके बराबर होता है, माइनस का बी बाय ए। अब ये बी क्या होता है, ये होता है कोफिशिएंट ऑफ एक्स, ये किसके बराबर होता है, कोफिशिएंट ऑफ एक्स, और डिवाइडेड बाय ए का मतलब क्या है, कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर है। क्या है, कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर है। सिमिलरली दूसरा होता है अल्फा इंटू बीटा, जो कि सी बाय ए के बराबर कहलाता है, जहां पे सी क्या होता है भाई, सी होता है कांस्टेंट टर्म। सी क्या है भाई, कांस्टेंट, जिसके साथ वेरिएबल है ही नहीं। और ए क्या है, ए आपका coefficient of x square, coefficient of x square. सभी को क्लियर है फंडा, सभी को अच्छे से भाई क्या होता है, कैसे होता है, क्यों होता है, ठीक है। अल्फा प्लस दो केस होते हैं, दो, एक तो होता है सम, एक होता है क्या, सम ऑफ जीरोस, और दूसरा क्या होता है, product of zeros, products of zeros, ये रिलेशन होता है। अल्फा प्लस बीटा, या फिर सिंपल बोल सकते हो sum of zeros is equal to minus b by a, या फिर minus of coefficient of x divided by coefficient of x square. Product of zeros मतलब अल्फा इंटू बीटा, जो कि किसके बराबर है, सी बाय ए, वो किसके बराबर, constant term divided by coefficient of x square, ठीक है। और ए और बी क्या है, ए बी सी, ये है, यहां से कंसिडर किए हैं। ये आपका क्या है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। ये क्या है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। लिख लीजिए अगर किसी को नोट डाउन करना है, समझना है, देख सकता है बड़े आराम से, वैसे आप लोगों को आता होगा। अब बढ़ते हैं क्वेश्चंस की ओर।
हम्म, मुद्दा था वैसे क्वेश्चंस का ही मुद्दा था वैसे, बस अभी बढ़ ही रहे हैं, क्वेश्चंस की ओर ही बढ़ रहे हैं। ठीक है, हाँ जी स्टार्ट करें। चलिए, तो पहला question जो कि बेसिक से स्टार्ट करेंगे, सीधे ही डायरेक्ट हैवी क्वेश्चंस नहीं देंगे, नहीं तो फिर आप लोग घबरा जाओगे। ऐसा बोलोगे कि क्वेश्चंस कराने लगे और पहला ही क्वेश्चन ऐसा दे दिया कि मतलब खतरनाक question ऐसा दे दिया कि हवा ही निकल गई, है ना। तो ऐसे क्वेश्चंस नहीं देंगे, बढ़िया क्वेश्चंस देंगे, पहले प्यारे प्यारे दुलारे पुचकारे से इजी से क्वेश्चंस देंगे, फिर उसके बाद आपको फिर लेके जाएंगे एवरेस्ट की चोटी पे, फिर वहां से करवाएंगे क्वेश्चंस बढ़िया बढ़िया एक नंबर ही क्वेश्चंस। ठीक है, चलो पहला question आपकी स्क्रीन पर है, देखते हैं कितने बच्चे कर पाते हैं। ठीक है, अब जैसे पता ही है सभी को भाई हमारा टुकटुकी कहां है, आओ भाई टुकटुकी, टुकटुकी मतलब हमारी घड़ी, ये रही हमारी घड़ी। question है आपके सामने, find the zeros of the quadratic polynomial. Zeros निकालने हैं इनके, कैसे निकालने हैं अच्छे से आप लोगों को पता है, फैक्टराइजेशन मेथड आप लोगों ने बड़े अच्छे तरीके से सीखी है। ठीक है, जीरोस निकालने हैं, उसके बाद उसको वेरीफाई भी करना है। वेरीफाई कैसे करोगे, ये पीछे वाले क्लास में बताया था भाई अल्फा प्लस बीटा किसके बराबर होता है और अल्फा इंटू बीटा किसके बराबर होता है। तो ये चीज आपको करके दिखानी है और ये question के लिए एक मिनट तो बहुत है, तो आपका टाइम स्टार्ट होता है। अब देखते हैं कितने बच्चे इस पर्टिकुलर question को कर पाते हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट। हम स्क्रीन से साइड हो गए ताकि आप लोगों को क्लियरली विजिबल हो जाए, दिक्कत ना आए देखने में, है ना। फिर ये ना बोलो कि सर दिख ही नहीं रहा, आप अड़ गए बीच में इसलिए दिख नहीं रहा, थोड़ा साइड हो जाओ, तो पहले ही हम साइड हो गए हैं। ठीक है, चलिए इजी question है। पहले तो जीरोस बताइए हमें, जीरोस क्या आएंगे, what will be the zeros of this particular quadratic polynomial. Hmm, okay, very good. Time अब जैसा कि है कि समाप्त होता है, एक वक्त आ जाता है भाई, पंद्रह सेकंड बचे हैं, है ना। चलिए टाइम आपका समापन की ओर फिनिश होता हुआ, चार तीन दो एक शून्य, टाइम्स अप। घड़ी बज गई, घंटी बज गई, घंटी बज गई। चलिए कमेंट करना बच्चों, बिल्कुल कमेंट करना कि भाई क्या आंसर आया है, हम देखते हैं, सबके कमेंट्स देखते हैं, फिक्र मत करो। ठीक है, चलो देखते हैं, question करवाते हैं। सबसे पहले क्या गिवन है भाई, इक्वेशन, ओ सॉरी पॉलिनोमियल गिवन है, वो भी क्वाड्रेटिक वाला, ये रहा। ठीक है, हमें क्या बोला है भाई, जीरो निकालिए, जीरो निकालेंगे, पहले इसको फैक्टराइज कर ले। ठीक है, तो भाई टेन के फैक्टर्स बनाने हैं, ऐसे प्लस माइनस करके सेवन आए, तो मेरे ख्याल से सभी बच्चे ने बना ले होंगे, बट टेन को सेवन में खोलना है तो क्या हो जाएगा, बड़ी बात है क्या, five x plus two x.
ठीक है, यही दोनों बनेंगे भाई, बाकी लगा दो यहां पे एक्स स्क्वायर और इधर लग गया प्लस का टेन, तो यहां से एक्स कॉमन लेंगे तो ये बन गया एक्स प्लस का फाइव और इधर प्लस का टू कॉमन ले लिया तो इधर भी बन गया एक्स प्लस का फाइव। तो मतलब या तो एक्स प्लस फाइव और या तो एक्स प्लस टू। अब हम बोल रहे हैं कि हमें जीरो निकालने हैं, हमें क्या निकालने हैं कि जीरोस निकालने हैं पॉलिनोमियल के। तो जीरोस निकालने मतलब ये वैल्यू किसके बराबर होनी चाहिए, जीरो के बराबर होनी चाहिए। ये वैल्यू अगर जीरो के बराबर होनी चाहिए तो यहां से क्या आएगा भाई, यहां से आएगा कि x प्लस फाइव या तो जीरो होगा, मतलब x की वैल्यू होगी माइनस का फाइव, या फिर x प्लस टू क्या होगा जीरो के बराबर, मतलब x की वैल्यू कितनी हो जाएगी माइनस का टू। x की वैल्यू क्या हो जाएगी माइनस का टू। मतलब दो जीरो जो हमें निकालने थे वो क्या क्या है हमारे, वो दो जीरो हैं, एक तो है हमारा माइनस का टू और एक है, थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं पेन, एक है माइनस का टू और एक है माइनस का फाइव। क्लियर है, ये जीरोस हैं, zeros of the polynomial, quadratic polynomial, zeros of quadratic polynomial. पहला question था कि भाई निकालो जीरोस क्या है, निकाल लिया, आपके सामने निकाल लिए। अब इनको वेरीफाई करना है, वेरीफाई करना है क्या, रिलेशनशिप से। रिलेशन क्या था भाई, एक को हमने अल्फा बोल दिया, एक को हमने बीटा बोल दिया। अब अल्फा आपका मन करता है माइनस टू अल्फा लेना है, माइनस टू ले लो, माइनस फाइव अल्फा लेना है, माइनस फाइव अल्फा ले लो, ठीक है। तो हमने यहां पे नेक्स्ट पेज पे अल्फा प्लस बीटा किया, अल्फा प्लस बीटा किया, तो एक को हमने माइनस टू और दूसरे को माइनस फाइव, तो ये कितना है भाई माइनस सेवन के बराबर है। किसके बराबर है, माइनस सेवन के बराबर। और उसके बाद क्या निकाला भाई, माइनस बी बाय ए की वैल्यू निकाली। बी क्या है, बी एक्चुअल में क्या होता है, बी होता है negative of coefficient of x divided by coefficient of x square. तो अगर इसकी वैल्यू हम निकालें, कोफिशिएंट ऑफ एक्स क्या है, देखो ये रहा, ये है पॉलिनोमियल सेवन, तो ये क्या हो जाएगा सेवन, बट बाहर नेगेटिव का साइन लगा है इसलिए माइनस का साइन, और कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर क्या है वन, तो ये कितना हो जाएगा वन। क्लियरली यहां से हम ये तो बता ही पा रहे हैं कि जो अल्फा प्लस बीटा है वो किसके बराबर है, माइनस बी बाय ए के बराबर है, जो कि माइनस का सेवन है। दोनों देखो माइनस का सेवन है, दोनों क्या है माइनस का सेवन है, तो ये हो गया यहां पे सेटिस्फाई। भाई क्या वाला रूल लग गया, सम वाला तो सही है, सम वाला रूल तो क्या है बिल्कुल करेक्ट है। चलो ठीक है, जब सम वाला करेक्ट है तो चलो प्रोडक्ट की बात करते हैं। प्रोडक्ट वाला अल्फा इंटू बीटा होता है, और अल्फा इंटू बीटा अगर हम सॉल्व करें तो minus two into minus five तो वो प्लस का टेन हो जाता है। ऐसा करेंगे ना, माइनस टू इंटू माइनस का फाइव, तो ये कितना हो जाएगा भाई, ये पॉजिटिव का टेन हो जाएगा, ठीक है। अच्छा ये पॉजिटिव का टेन हो गया, ठीक है। अच्छा ये होना किसके बराबर चाहिए, ये सी बाय ए के बराबर होना चाहिए। सी क्या है, सी है कांस्टेंट, सी क्या है constant divided by coefficient of x square.
ठीक है। अच्छा, कांस्टेंट टर्म question में क्या गिवन है? question में कांस्टेंट जो पॉलिनोमियल है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, उसमें कांस्टेंट टर्म क्या है? 10। तो ये कितना हो जाएगा भाई? 10, और कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर वो तो 1 ही है, तो मतलब इसको 10 ही बोल देंगे। इसको क्या बोल देंगे? 10। तो यहां से भी हम ये चीज बोल सकते हैं कि अल्फा इंटू बीटा वो सी के सी बाय ए के बराबर है, और जो कि किसके बराबर है? 10 के बराबर। तो चलो ये भी सेटिस्फाई हो गया, ये भी चीज सेटिस्फाई होगी कि भाई alpha plus beta is equal to minus B by A के बराबर, जो कि दोनों के दोनों माइनस सेवन है, यहां दोनों के दोनों इक्वल आ रहे हैं, देख लो। अच्छा, उसके बाद अल्फा इंटू बीटा किया जो कि 10 आ रहा है, और सी बाय ए किया तो वो भी 10 ही आ रहा है, तो मतलब यस, ये दोनों क्या कर रहे हैं? रिलेशनशिप को भी सेटिस्फाई कर रहे हैं। ये क्या कर रहे हैं? रिलेशनशिप को भी सेटिस्फाई कर रहे हैं। अब रिलेशनशिप को भी सेटिस्फाई कर रहे हैं, फिर तो ये तो बड़ी अच्छी बात होगी, मतलब हमारा question हो गया प्रूव। पहले क्या फाइंड करना था? जीरो फाइंड करना था, उसके बाद रिलेशनशिप फाइंड करना था, और इसी प्रकार आपको करना है पेपर में, ठीक है। देख लो ध्यान से, इसी तरीके से करना है बच्चों आपको। अच्छा, वो जो साइड में लिखा है वो आप नीचे लिख लेना, ठीक है। ऐसे करना है, ऐसे समझाना है कि यस ऐसे हम प्रूव करेंगे इस चीज को, ठीक है। ये आता है आपका 2 मार्क्स में, ये जो question होता है ये आता है आपका 2 मार्क्स में पूछा जाता है, ठीक है। ये आपको बता भी दिया कि करना कैसे है, और पूरा स्टेप बाय स्टेप डिक्टो ऐसी कॉपी कर दोगे तो चलो उसमें तो मिल ही जाएंगे आपको मार्क्स, ठीक है। चलिए नेक्स्ट question आपकी स्क्रीन पर ये रहा। अब ये जो question है फिर इसके लिए 1 मिनट और दिया जाएगा आपको। question क्या है? Find a quadratic polynomial. Quadratic polynomial find करना है जिसका sum and product of zeros given है। क्या गिवन है? Sum and product of zeros given है। तो इसके लिए भी आपको देते हैं 1 मिनट का टाइम, और आपका टाइम होता है अब स्टार्ट। चलो भाई आप पीछे जाओ, बच्चों का टाइम स्टार्ट करते हैं हम। और ये रहा 1 मिनट बहुत होता है, देखते हैं कितने बच्चे बता पाते हैं। दोनों अब तक इजी question है, बड़े प्यारे और बड़े अच्छे question है। हम एक्सपेक्ट करते हैं कि दोनों क्वेश्चंस के आंसर आप लोग दोगे, ठीक है। दूसरा question है ये स्क्रीन पर। हम्म, चलिए शाबाश, very good. Find a quadratic polynomial the sum and the product of whose zeros are minus three and two respectively. शाबाश, बहुत अच्छे। हम एक्सपेक्ट करेंगे कि सभी बच्चे इस प्रश्न का उत्तर दें, इस question का आंसर दें, ठीक है। टाइम समापन की ओर, मतलब फिनिश होता हुआ, आपका टाइम फिनिश होता हुआ। चलिए 5 4 3 2 1 खत्म। अरे घंटी भी बज गई, बिल्कुल। चलिए चलिए, time's up, time's up and time's up. देखो question क्या है, find a quadratic polynomial the sum and zeros of whose Zeros are minus three and two respectively. ठीक है, चलो यहाँ पे इस question को करवाने से पहले, अच्छा जिसने कर लिया बहुत अच्छी बात है, इस question को करवाने से पहले एक और चीज हम करवाएँगे, क्या वो देखेंगे कि भाई किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन को हम ऐसे लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर माइनस ब्रैकेट, ध्यान से देखना, देखो दोबारा बताते हैं, एक्स स्क्वायर, चलो समझा भी देते हैं कि भाई ए, देखो a x square plus b x plus c, ये क्या होती है आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल होता है, जहाँ पे हमें पता है कि अल्फा प्लस बीटा वो किसके बराबर होगा, वो होगा बी बाय ए के बराबर, वो किसके बराबर होगा, बी बाय ए के बराबर, वो भी नेगेटिव, और अल्फा इंटू बीटा किसके बराबर होगा, सी बाय ए। तो हमने यही चीज इधर ट्रांसफर करी और हमने ये बोला कि भाई एक्स स्क्वायर, इसको हम कैसे बोल सकते हैं, x square by b by a x plus में सी बाय ए। ठीक है, तो ये जो ट्रांसफर हो गई ये ऐसा हो गया कि एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर, यहाँ क्या है प्लस का बी बाय ए, उधर क्या है negative of b by a, तो यहाँ बोल सकते हैं negative of sum of zeros, sum of zeros, ठीक है, इनटू में एक्स प्लस में product of zero, product of zeros. समझ आया? इसको हम इस तरीके से भी बोल सकते हैं, मतलब अगर सम ऑफ जीरोस गिवन है, प्रोडक्ट ऑफ जीरो गिवन है, ये आपकी इक्वेशन है, ये क्या है आपकी इक्वेशन है। ठीक है, क्लियर है? या फिर इसको आप ऐसे भी बोल सकते हो कि x square minus bracket alpha plus beta into में एक्स प्लस में अल्फा इंटू बीटा। अब इसमें एक छोटा सा मॉडिफिकेशन होता है, ये कंप्लीट नहीं है, मैं फिर से बोलूँगा ये कंप्लीट नहीं है। ठीक है, यहाँ पे एक और चीज आएगी, के के चीज आती है, वो हम बताएँगे नेक्स्ट क्लास में। ऐसा है एक ही क्लास में सारा ज्ञान दे देंगे तो फिर तो बात सही नहीं है ना। अच्छा ये कंप्लीट नहीं है, ये आधी है, और हम एक्सपेक्ट करेंगे कि आप लोग बताएँ कि ये आधी क्यों है। ठीक है, ऐसा नहीं है कि मार्क्स कटेंगे यहाँ पे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आपके मार्क्स कटेंगे, बट फिर भी ये एक छोटी सी चीज है जो हम ऐड करेंगे तो फिर ये कंप्लीट बनेगी, तो वो आप लोग बताएँगे कि है क्या, और ये आप लोग ही हमें याद दिलाएँगे नेक्स्ट क्लास में, जब नेक्स्ट क्लास, कभी भी नेक्स्ट क्लास होगी हमारी, लाइव होगी चाहे oneshot होगा, तो आप लोग बताना कि भाई क्या है, ठीक है, और कैसे बताना है वो हम बता देंगे आपको, नेक्स्ट क्लास में बताएँगे। ठीक है, एक छोटी सी चीज है मल्टीप्लाई करनी है, ठीक है, ये है। अब इसी का यूज करते हुए इस question को करना होता है, इसी का यूज करते हुए हमें इसको करना होता है, बट अभी इससे नहीं करवाएँगे, पूरा मेथड से करवाएँगे, मेथड से करवाएँगे, क्योंकि बताना भी तो है आपको पेपर में करना कैसा है। देखो question क्या क्या गिवन है, question गिवन है कि भाई एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है तो हमने बोला भाई जो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है उसके जीरोस हैं अल्फा और बीटा। अगर उसके जीरोस हैं अल्फा एंड बीटा तो हमें गिवन है भाई सम ऑफ जीरोस मतलब अल्फा प्लस बीटा गिवन है माइनस का थ्री के बराबर, और अल्फा इंटू बीटा किसके बराबर गिवन है, टू के बराबर। और जैसा कि हमें रिलेशन पता होता है कि alpha plus beta will always be equals to minus b by a और alpha into beta will always be equals to c by a, जहां पे जो हमारी क्वाड्रेट जो हमारी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है वो एक्चुअल में है क्या, ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी एक्स प्लस में सी, जहां पे a not equals to zero है, जहां पे क्या है, a not equals to zero है। तो जैसे ही हमने इसके साथ इसको कंपेयर किया तो हमने पाया कि माइनस का जो थ्री है वो माइनस बी बाय ए के बराबर है, और जो टू है वो किसके बराबर है, टू किसके बराबर है, सी बाय ए के बराबर है। अब यहां से ना तो हमें ए पता, ना बी पता, ना सी पता, तो हम कंसिडर करते हैं क्या कि जो हमारा ए है ना उसको हम वन बोल देते हैं। स्टैंडर्ड फॉर्म के लिए क्या बोल देते हैं कि वन है। तो अगर वन है, ए अगर वन है तो बी कितना हो जाएगा भाई थ्री, सी कितना हो जाएगा, सी हो जाएगा टू। तो हमारी जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाती है वो क्या बन जाती है, वो बन जाती है ए बी सी की वैल्यू पुट करनी है तो ये कितना हो जाएगा भाई एक्स स्क्वायर प्लस में थ्री एक्स प्लस में टू। ये है हमारा पॉलिनोमियल जो रिक्वायर्ड पॉलिनोमियल है। ये क्या है हमारा रिक्वायर्ड पॉलिनोमियल। आया समझ? क्लियर है सभी को? सभी को देख लो ध्यान से, बड़े प्यार से। कोई गड़बड़ करी है बता दो अगर करी है तो, ठीक है। सिंपल सा, सिंपल इजी सॉर्टेड, सबसे आसान है ना। अब ये आता है दो मार्क्स में, ये question आएगा आपका टू मार्क्स में कि भाई फाइंड द पॉलिनोमियल, या एक मार्क्स में भी आ सकता है, आपको चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे। एमसीक्यूज बेस्ड क्वेश्चंस में भी आ सकता है, आपको चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे और आपको बताना होगा हाँ भाई ये है, ये है कि ये है कि ये है कि ये है, कौन सा है, ये आपको बताना होगा, ठीक है। अब बढ़ते हैं जबरदस्त क्वेश्चंस की ओर। अब आते हैं आपके टिंच क्वेश्चंस, हाई वोल्टेज क्वेश्चंस और जो बोर्ड्स में पूछे गए क्वेश्चंस है। यहां पे ये यहां तक जो करवाया है ये है बेसिक, ये है बेसिक। अब जो क्वेश्चंस आएंगे वो आएंगे जेन्युइन क्वेश्चंस, जेन्युइन, ठीक है। तो पहला question आपकी स्क्रीन पर ये रहा, और अब हम टाइम नहीं, अब हम सिर्फ करवाएंगे, आप देखना कि भाई ठीक है कि गलत है, ठीक है। चलो बाकी एक आधे जो क्वेश्चंस होंगे जो पूछने होंगे वो आपसे पूछ लेंगे, कमेंट्स करते रहना, हमें दिख रहा है, ठीक है। लाइक्स और कमेंट्स साइड बाय साइड करते रहना, भूल मत जाना, ठीक है। question क्या है, if alpha beta are zeros of the zeros किसके, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के। क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल हमारा ये है, ठीक है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल ये है, अच्छा लिख लिया भाई, साइड में लिख लिया, फाइव एक्स स्क्वायर प्लस में फाइव एक्स प्लस में वन, लिख लिया बगल में, अजी बिल्कुल लिख लिया। इसके जीरोस कितने हैं भाई, अल्फा और बीटा है, अल्फा बीटा है तो भाई रिलेशन हम पढ़ के ही आए हैं, क्या पढ़ के आए हैं कि अल्फा प्लस बीटा होता है किसके बराबर, माइनस बी बाय ए के बराबर, और अल्फा इंटू बीटा किसके बराबर होता है, सी बाय ए के बराबर होता है। ए क्या होता है ये भी आपको पता है, बी क्या होता है ये भी आपको पता है। B coefficient of x, C constant term, A क्या होता है, ए क्या होता है, a is the coefficient of x square. तो यहां पे अगर लिख भी दें तो भी कोई गम नहीं कि ए है फाइव, बी है फाइव एंड जो सी है वो है one, a five five and one. ठीक है, तो यहां से हम वैल्यू निकाल सकते हैं, alpha plus beta will be equal to minus का फाइव, अच्छा ना माइनस का फाइव बाय फाइव जो कि माइनस का वन के बराबर, और अल्फा इंटू बीटा जो होगा वो होगा सी बाय ए मतलब वन बाय फाइव। ठीक है, मतलब हमें दो चीजें समझ आ गई कि भाई अल्फा प्लस बीटा क्या है, अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू कितनी है, वो है माइनस फाइव बाय फाइव। भाई यही होगा ना, बी बी कितना है फाइव, सी ए कितना है फाइव, फाइव बाय फाइव कितना होगा माइनस का वन, माइनस का वन, ये हमें दिख नहीं रहा, आप लोगों को दिख रहा है क्या माइनस वन, थोड़ा सा, हाँ अब दिख रहा है, अच्छा रिफ्लेक्शन पड़ रही है उस वजह से शायद नहीं दिख रहा। ठीक है, अब बात करते हैं alpha into beta. Alpha into beta क्या होता है, सी बाय ए होता है, सी क्या है वन, ए क्या है फाइव, तो one by five. Alpha into beta भी यहां पे हमने लिख दिया है जो कि वन बाय फाइव के बराबर हमें गिवन है। अब बात करते हैं question की। ये question नहीं था, ये तो हमने सिर्फ रिलेशन निकाला है। ये हमने सीधा सीधा क्या निकाला है, रिलेशन निकाला है कि भाई सम ऑफ जीरोस किसके बराबर है एंड प्रोडक्ट ऑफ जीरोस किसके बराबर है। एक्चुअल question तो वो है alpha square plus beta square, पहला part alpha square plus beta square की वैल्यू निकालो, और उसके नीचे दूसरा पार्ट उस भाई का क्या बोला है कि alpha to the power minus one plus में beta to the power minus one की वैल्यू निकालिए। तो सबसे पहले तो बात करते हैं भाई पहले पार्ट की, जो कि क्या है, ये महाशय बोलते हैं कि alpha square plus beta square निकालिए। तो हमें याद आया कि हम भाई इसको किस तरीके से लिख सकते हैं, we can write this as alpha plus beta का होल स्क्वायर माइनस में टू अल्फा बीटा लिख सकते हैं क्या। अब कैसे याद आया वो भी समझाते हैं। देखो हमें अल्फा प्लस बीटा गिवन है, ठीक है। अब अल्फा प्लस बीटा का अगर आप स्क्वायर करोगे तो ये क्या होगा भाई, अल्फा स्क्वायर होगा, बीटा स्क्वायर होगा और प्लस में टू अल्फा बीटा होगा, ठीक है। अब हमें क्या पता लगाना है भाई, इसकी वैल्यू निकालनी है, तो ये पार्ट कहां चला गया, उस साइड चला गया, तो नेगेटिव हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। यहां से अल्फा प्लस बीटा पता है, अजी बिल्कुल पता है, अल्फा इंटू बीटा पता है, अजी बिल्कुल पता है, दो ऊपर ही तो लिखी है, ठीक है। तो दोनों वैल्यूज हमने पुट करी तो आंसर, तो यहां से अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर मतलब माइनस वन का होल स्क्वायर ठीक है, ऐसे ही माइनस में two alpha beta, alpha into beta की वैल्यू कितनी है वन बाय फाइव, तो ये क्या हो जाता है, ये हो जाता है वन माइनस का two by five, one minus two by five. अब तो सॉल्व कर ही सकते हो, तीन बटा पांच, थ्री बाय फाइव, ये किसकी वैल्यू है, this is equal to alpha square plus beta square is equal to तीन बटा पांच। ये फर्स्ट पार्ट है आपका, ये क्या है, ये है फर्स्ट पार्ट, देख लो ध्यान से, तीन बटा पांच भाई alpha square plus beta square क्या रखा, अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर माइनस में टू अल्फा बीटा, वो साइड में लिख दिया हमने कि भाई कैसे आया है, ठीक है। अच्छा जब वो पता लग गया तो अल्फा प्लस बीटा निकाला ही था भाई, अल्फा प्लस बीटा वैल्यू निकाल रखी है, माइनस का वन है, और अल्फा इंटू बीटा वो भी वैल्यू बगल में ही निकाल रखी है वन बाय फाइव, दोनों वैल्यू पुट करी तो कितना आ गया one minus two by five, तो कितना आ जाएगा तीन बटा पांच। ये alpha square plus beta square कितना है तीन बटा पांच के बराबर है। सेकंड पार्ट की बात करते हैं, alpha to the power minus one, second part alpha to the power minus one plus में beta to the power minus one, यही है दोनों की पावर माइनस वन। अब इसको लिख कैसे सकते हैं, अगर इसको सिंप्लीफाई करें तो इसको लिख सकते हैं one by alpha plus one by beta, तो ये बन जाएगा beta plus alpha divided by alpha into beta, correct है भाई। एलसीएम ले लिया, ठीक है, बीटा मल्टीप्लाई में, बीटा न्यूमरेटर में, अल्फा न्यूमरेटर में, तो beta plus alpha divided by alpha plus beta. तो यहां से आप वैल्यू पुट कर देंगे, यहां से क्या पुट कर देंगे भाई, वैल्यू पुट कर देंगे। अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू कितनी थी minus one, alpha plus beta की वैल्यू इसीलिए हमने स्टार्टिंग में लिखी थी माइनस का वन डिवाइडेड बाय, अच्छा इस डिवाइड को लगाने से बढ़िया आप लोग क्या कर सकते हो, ऐसा लगा दो माइनस वन डिवाइडेड बाय क्या है वन बाय फाइव, ये हो जाएगा वन बाय फाइव, ये बन जाएगा माइनस वन इंटू में फाइव, तो ये कितना बन गया माइनस का फाइव, तो ये कितना बन गया भाई माइनस का फाइव। अब आप लोग अगर ऐसा करते, सपोज करो मैं ये बोल रहा हूं माइनस का one divided by one by five करते तो आप लोग कंफ्यूज हो जाते कि यार फाइव को ऊपर करना है कि वन को करना है। कुछ कुछ बच्चे हो जाते हैं, कुछ नहीं होंगे, बट ये बेस्ट है भाई, सिंपल सा यहां डिवाइड लगा दो, ठीक है। अब डिवाइड को सॉल्व करोगे तो उसने फाइव को ऊपर ही ले जाना है, तो ये क्या बन जाएगा भाई, ये सीधा सीधा आपका फाइव बन जाएगा और वो भी माइनस का। तो यहां से हम क्या बोल सकते हैं, इसकी वैल्यू क्या है माइनस फाइव के बराबर। दोनों पार्ट सॉल्व हो गए इजीली, है ना। अब ऐसे ही क्वेश्चंस आने वाले हैं, तो प्रिपेयर रहना ऐसे क्वेश्चंस के लिए। ऐसे ही क्वेश्चंस देख रहे हो, फोर स्टार और question है, ये आपका रिपीटेड क्वेश्चंस है, जिसपे फोर स्टार, जिसपे स्टार्स लगे हैं ना, मान के चलो वो आपके रिपीटेड क्वेश्चंस हैं, सैंपल पेपर में रिपीटेड है और प्रीवियस ईयर पेपर में रिपीटेड है। लास्ट टेन ईयर्स के पेपर में ये सारे क्वेश्चंस रिपीट हुए गए हैं, एक बार, दो बार, तीन बार। जिसपे चार स्टार चार स्टार हैं वो एक या दो बार हो सकता है रिपीट, बट जिसपे पांच स्टार है वो तो लगा लो दो से तीन बार रिपीटेड है, तीन से दो बार, तीन से चार बार रिपीटेड क्वेश्चंस है वो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट question पे जाते हैं।
नेक्स्ट question, आ ये ये question वैसे तो हमें होमवर्क देना चाहिए और ये हमने जानबूझ के डाला भी है, ये question हमने जानबूझ के डाला है। क्यों डाला है, इसका रीजन हम बताएंगे बड़े प्यारे तरीके से। देखो मैक्सिमम बच्चे पता है क्या हो जाएंगे, ये बोलेंगे बच्चे बोलेंगे हाँ हाँ ठीक है question तो इजी है, सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस का थ्री माइनस का सेवन एक्स। तो यहां से हम बोलेंगे कि भाई कंपेयर करो इसको किसके साथ, भाई क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के साथ। क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल होता है भाई ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी एक्स प्लस में सी, ठीक है। तो मैं सिर्फ अगर इतना भी बोलूंगा ना बच्चों को कि भाई ए बी सी की वैल्यू पुट करो तो वहीं कंफ्यूज, ए बोलेंगे सिक्स है, बी बोलेंगे, चलो इसको ना यहां लिखते हैं और फिर लिखेंगे भी क्यों गलत है। ए है आपका सिक्स और बी है आपका माइनस का थ्री और जो सी है वो है माइनस का सेवन। जल्दबाजी में ये मिस्टेक आप लोग करोगे, जल्दबाजी में, और ये गलत है, और ये गलत है। क्यों गलत है? अब जब इन दोनों को अगर आप कंपेयर कर रहे हो, एक्स स्क्वायर के नीचे एक्स स्क्वायर, एक्स के नीचे तो एक्स आएगा ना, तो इसका जो एक्चुअल चीज है, जो एक्चुअली बनेगा ये ऐसा बनेगा, सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस का सेवन एक्स माइनस का थ्री, ठीक है। ये चीज बिल्कुल गलत है, इसीलिए हमने बकायदा लिख के दिखाई है, बल्कि लिख के दिखाई है चीजें कि भाई आप लोग ऐसा ना करो, ठीक है। इसको बकायदा लिख के दिखाया और काटा भी है कि ऐसे मत कर देना, ये रॉन्ग है। ये पार्ट इसको पहले इस फॉर्म में, इस फॉर्म से ऐसे, ये अब करेक्ट है, ठीक है भाई। क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल ऐसे लिखोगे, अब यहां से ए बी सी करो, अब यहां से इक्वेशन निकाल लो आप, ठीक है। ये योरसेल्फ वाला question है, करना सारे के सारे, ठीक है। नहीं आएगा तो हम तो हैं ही बताने के लिए, ठीक है। देखते हैं कितने बच्चे इसको कर पाते हैं, कितने बच्चे इस question को कर पाते हैं, ठीक है। अब यहां से भाई कितना बन गया, 18 बन जाएगा, माइनस का 18 बनेगा। चलो इसका मैं कोफिशिएंट भी बता देता हूं आपको, ठीक है। ये कुछ ऐसा बनेगा, सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस का सेवन एक्स माइनस का थ्री, ठीक है। अब इसको करेंगे तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं, जो कि कितना आएगा, माइनस का 18 आएगा। माइनस का 18 के फैक्टर बनाने, प्लस माइनस करके क्या आए, सेवन आए, तो ये क्या बनेगा भाई, नाइन इंटू टू, यहां से देख लो माइनस नाइन और टू क्या बन जाएगा, यहां सीधा सीधा पता लग गया, माइनस का नौ प्लस का टू एक्स, फैक्टर्स आ गए, अल्फा बीटा आ जाएगा, अब तो हो जाएगा, अब तो हो जाएगा ना। अब ऐसे मत करना यार बच्चों, फिर तो बड़ा दुख होगा, ठेस होगा, बताने के बाद भी अगर गलत करोगे फिर तो। ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं बोर्ड्स में। क्यों पूछे जाते हैं? क्योंकि आप लोग ऐसी मिस्टेक्स कर देते हैं कभी कभार, ठीक है। ऐसी मिस्टेक जल्दबाजी में तो सोचते हो अरे रे रे कितना इजी question दे दिया, इतना इजी question दे दिया है, खाम खा दे दिया, कैसे बोर्ड वाले बच्चे कैसे पेपर सेट करते हैं, इतना इजी इजी question दे देते हैं। जल्दबाजी में आप लोग लिखोगे ए को सी, बी को माइनस थ्री और सी को माइनस सेवन, और बोर्ड, बोर्ड वाले सोचेंगे यही तो हम चाहते थे, यही तो हम देखना चाहते थे। लो हो गया गलत। फ्री के जहां मार्क्स मिलने थे वहां के फ्री के मार्क्स कटवा के आ गए।
ठीक है, तो ऐसी मिस्टेक्स ना हो तो ही बढ़िया है। ठीक है, उसके बाद तो ये अगर सॉल्व कर लिया, उसके बाद फैक्टराइजेशन मेथड, बाकी अल्फा प्लस बीटा निकालना है, अल्फा इंटू बीटा निकालना है, वो आप लोग कर ही सकते हैं। वो हम मान सकते हैं कि आप लोग बहुत ज्यादा टैलेंटेड हैं उस केस में, तो उस केस में तो आराम से हो सकता है। एक और जेन्युइन एंड बड़ा प्यारा question आपकी स्क्रीन पर ये रहा। सबसे अच्छा, सबसे अच्छा तो नहीं बोलेंगे, सारे question ही सारे बहुत अच्छे हैं। ठीक है, फोर स्टार और थ्री स्टार question है। अब इस question के लिए भी आपको टाइम दिया जाएगा। ठीक है, थोड़ा सा हम पानी पी लेते हैं, इतने आप लोग करिए इस question को। चलो भाई टुक टुक महाराज स्टार्ट हो जाइए। लो भाई, अच्छा हुई नहीं, आपको क्या फाइंड करना है, आपको फाइंड करना है पी एंड क्यू की वैल्यू। टाइम आपका स्टार्ट होता है अब। देखते हैं कितने बच्चे इसको सॉल्व कर पाते हैं, कितने बच्चे हैं जो इस पर्टिकुलर question को सॉल्व कर लेते हैं और आंसर निकाल पाएंगे। बच्चे याद रखना, हमें कमेंट्स दिख रहे हैं, हम कमेंट्स देख पा रहे हैं आपके। ठीक है, साइड बाय साइड हम चेक करते रहते हैं बच्चे। चलो टाइम बचा है लिमिटेड। हम्म, अच्छा question है, बढ़िया question है, है ना। If the zeros of a polynomial x square plus px plus q are double, क्या है, डबल है, किसमें, वैल्यूज में, to the zeros of the polynomial 2x square minus का 5x minus का 3, then the values of p and q क्या होगी। फाइंड करना है, पांच सेकंड बचे हैं, चार तीन दो एक खत्म, फिनिश। ठीक है घंटी महाराज, देख लिया हमने। ठीक है, ये है question. अब जरा इसको समझाते हैं, कोशिश करेंगे समझाने की आप लोगों को कि सभी को समझ आ जाए। ठीक है, चलिए देखो question क्या है। If the zeros of the polynomial, polynomial है आपका x square plus p x plus q, इसके जो जीरोस हैं वो क्या है, वो इसके डबल हैं। इसके क्या है, डबल। अगर इसके इस जीरो, ये जो पॉलिनोमियल है इसके जीरोस अगर अल्फा या फिर बीटा है तो इसके जो जीरोस होंगे वो क्या हो जाएंगे भाई, डबल मतलब टू अल्फा टू बीटा हो जाएंगे। इसके जीरोस क्या हो जाएंगे, टू अल्फा टू बीटा हो जाएंगे। तो ये समझ आ रही है आपको बात। स्टेटमेंट लिखनी है, चलो स्टेटमेंट आप लोग लिख लोगे। If the roots of this particular, इस particular quadratic polynomial is alpha and beta, are alpha and beta, then we can say that the roots of this particular equation will be quadratic polynomial will be 2 alpha 2 beta according to question. ठीक है, अकॉर्डिंग टू question. ठीक है, अब हमें बोला है भाई find the value p and q। P और q की हमें क्या फाइंड करनी है, वैल्यू फाइंड करनी है। तो चलो पहले p और q की वैल्यू फाइंड करने से पहले क्या लगाते हैं, सबसे पहले अल्फा और बीटा जो कि हम बोल रहे हैं वो लगा ले। ठीक है, जैसा कि हम बोल रहे हैं कि टू एक्स स्क्वायर माइनस का फाइव एक्स माइनस का थ्री, इसके हमने क्या बोले हैं, दो रूट्स हैं, टू रूट्स।
two zero, sorry roots तो किसके होते हैं, रूट्स होते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन के। Zeros are alpha and beta, then we can say that, हम क्या बोल सकते हैं कि अल्फा प्लस बीटा वो किसके बराबर हो जाएगा, माइनस बी बाय ए के बराबर होगा। तो यहां से माइनस का बी बाय ए, माइनस का बी यहां पे माइनस का फाइव है और ए क्या है यहां पे, यहां पे ए है टू, तो ये कितना हो जाएगा भाई, फाइव बाई टू हो जाएगा। ठीक है, ऐसे ही अल्फा इंटू बीटा करेंगे तो अल्फा इंटू बीटा क्या हो जाएगा, वो होगा सी बाय ए, सी की वैल्यू कितनी है, माइनस का थ्री बाय टू के बराबर है। ठीक है, इतना सभी को समझ आ गया। मतलब यहां से हमने क्या सीख लिया, यहां से सीख लिया कि अल्फा प्लस बीटा की जो वैल्यू है वो है फाइव बाई टू, वो क्या है पांच बटे दो, यही है पांच बटे दो भाई, क्लियरली पांच बटे दो ही है ना, नेगेटिव नेगेटिव कैंसिल। और जो अल्फा इंटू बीटा है, अल्फा इंटू बीटा वो कितना है, वो है माइनस का थ्री बाई टू के बराबर है। ठीक है, अब question का दूसरा पार्ट, अब question का दूसरा पार्ट बोला क्या गया है कि ये वाली जो इक्वेशन है एक्स स्क्वायर माइनस का पी एक्स प्लस में क्यू, एक्स स्क्वायर माइनस का, अच्छा प्लस का है, प्लस का है, x square plus P x plus q, इसके जीरोस क्या क्या हैं, zeros are, zeros are two alpha and two beta, जैसा कि हमें question में बोला गया है, जैसा कि हमें question में बोला गया और सिंपल भाषा में आपको बताया भी गया है। अच्छा, जब ये है तो फिर यहां से भी हम ये चीज बोल सकते हैं भाई, रिलेशन बिटवीन जीरोस, तो यहां से हम बोल सकते हैं कि भाई टू अल्फा प्लस में टू बीटा वो किसके बराबर हो जाएगा, वो हो जाएगा माइनस का पी के बराबर, माइनस पी बाय वन के बराबर होगा। वैसे वन लिख नहीं सकते, कोई बात नहीं, लिखो ना लिखो एक ही बात है। तो यहां से हम क्या बोल सकते हैं, two times of alpha plus beta वो क्या हो जाएगा, माइनस पी के बराबर, या फिर plus p is equal to this one. ठीक है, माइनस का उधर चला गया, टू कॉमन आ गया, मतलब हमें पी की वैल्यू पता लग गई। पी क्या होगा, p will be equal to minus का टू अल्फा प्लस बीटा, और अल्फा प्लस बीटा पांच बटे दो के बराबर है। तो मतलब p की एक्चुअल वैल्यू कितनी है, माइनस का फाइव के बराबर। p की एक्चुअल वैल्यू कितनी है, माइनस का, माइनस का फाइव के बराबर। ये हमारा सेकेंड पार्ट है question का। ठीक है, अब सम की बात हो गई है यहां पे, यहां पे किसकी बात हो गई है, सम। अब जरा बात कर लेते हैं प्रोडक्ट की। प्रोडक्ट की बात करेंगे तो यहां से क्या आ जाएगा, अल्फा इंटू बीटा, भाई टू अल्फा इंटू में टू बीटा, यहीं पे इसी की बात हो रही है, इसी की बात हो रही है, ये यहां पे हम डिस्कशन कर रहे हैं। यहां सम की बात करिए, इसकी प्रोडक्ट की बात करेंगे, two alpha into two beta वो किसके बराबर हो जाएगा, क्यू बाय किसके बराबर हो जाएगा, क्यू बाय वन, तो क्यू ही लिख सकते हैं इसको, इसको क्या लिख सकते हैं, क्यू। अच्छा यहां टू टू मल्टीप्लाई हो गया तो ये क्या हो गया, four bracket alpha into beta, जो कि किसके बराबर है, क्यू के बराबर, और अल्फा इंटू बीटा तो हमें पता ही है minus three by two, value put कर दी, माइनस का थ्री बाई टू, तो two out of two cancel, तो क्यू की वैल्यू कितनी आ गई, Q will be equal to minus का सिक्स। क्यू की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस का सिक्स। पी और क्यू फाइंड करना था, पी की वैल्यू कितनी आई है, माइनस का फाइव, क्यू की वैल्यू कितनी आई है, माइनस का सिक्स। यही फाइंड करना था, find the value of P and Q, simple, ठीक है। इस तरीके से करेंगे स्टेप बाय स्टेप। भाई पहली इक्वेशन गिवन है, इसके रूट्स अगर अल्फा बीटा है, अल्फा बीटा है तो हमने क्या लगा दिया, रिलेशनशिप लगा दिया। रिलेशनशिप से हमने क्या पाया, alpha plus beta five by two के बराबर, alpha into beta minus three by two के बराबर है, ये सबसे ऊपर लिख दिया। अब जो दूसरी इक्वेशन है आपकी x square plus p x plus q, उसमें क्या है, उसमें क्या है आपका, वो इसके जो रूट्स हैं are double of this roots, इसके डबल है, तो चलो मतलब ये इक्वेशन है, इसके रूट्स क्या हो जाएंगे, टू अल्फा टू बीटा, अगर उसके अल्फा बीटा है तो इसके two alpha beta, two alpha two beta, ठीक है। तो यहां से भाई sum of the zeros two alpha two beta, वो माइनस पी के बराबर है, टू बाहर का निकाला, अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू रख दी, तो यहां से पी की वैल्यू आ गई, ऐसी क्यू की वैल्यू आ गई, ये हमारा आंसर, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट question, अच्छा देख लो, देख लो ध्यान से, नेक्स्ट question भी करवाएंगे, देख लो ध्यान से, देख लो, ठीक है, नेक्स्ट question भी करवाएंगे बढ़िया तरीके से। सभी को समझ आया? शाबाश, बहुत अच्छे, जेन्युइन, जबरदस्त, बहुत अच्छे, very good, keep it up. हाँ जी करें नेक्स्ट। देखो फिर ये किया और इसके बाद क्या किया, इसके बाद सॉल्व करके ये किया और यहां से और पी और क्यू आ गए। क्लियर है सभी को अच्छे से? चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट question की ओर, जो कि ये रहा। अब ये भी थोड़ा सा डिफरेंट किस्म का question है, थोड़ा सा डिफरेंट है, थोड़ा सा, ठीक है। अच्छा इसमें से एक question होमवर्क के तौर पे भी देना चाहेंगे, जो हमने पहले यस ये करवा रखा है, तो ये होमवर्क के तौर पे देंगे। इसके बाद केस स्टडी है आपकी, इसके बाद है केस स्टडी है, <clears throat> ठीक है। अब question जो है वो फिर से एक और जबरदस्त question, question में बोला गया है alpha beta are zeros of the quadratic equation. Quadratic equation given है हमें किसके बराबर, एफ एक्स दे रखा है आपकी बार, एफ एक्स गिवन है और वो गिवन है k into x square plus में फोर एक्स प्लस में फोर। इस तरीके से बोला गया है कि सच that, उसमें कंडीशन भी दे दी है कि alpha square plus beta square की वैल्यू 24 गिवन है। अच्छा जी, अच्छा और यहां पे हमें क्या गिवन है, यहां गिवन है कि इसके जो दो रूट्स हैं वो अल्फा और बीटा है, इसके जो दो रूट्स हैं वो क्या है, अल्फा और बीटा है। हमें फाइंड करनी है के की वैल्यू। यहां क्या फाइंड करना है, फाइंड के, फाइंड के हो जाएगा क्या? थर्टी सेकेंड्स का question है, बिल्कुल हम एक्सपेक्ट करेंगे सभी से, थोड़ा सा हटके है, बट ये थोड़ा सा हटके है बाकी question से, बाकी question से थोड़ा सा हटके है। तो इसको देते हैं मात्र तीस सेकंड। तीस सेकंड में देखते हैं कितने बच्चे इसको कर पाते हैं। ठीक है, चलो पैंतीस सेकंड दे दिया, आपकी पांच सेकंड लो एक्स्ट्रा, फाइव सेकंड एक्स्ट्रा दे दिया इस question के लिए। देखते हैं कितने बच्चे कर पाएंगे। बाकी हमने देखो सभी लिख दिया है, वैसे सब कुछ बता दिया है। हमें फाइंड करना है के, के क्या है, कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर। के क्या है, coefficient of x square. Same relation ही लगेगा, सेम पूरा का पूरा रिलेशन ही लगेगा यहां पे भी। अगर थोड़ा सा ध्यान दोगे तो अपने आप चीजें समझ आ जाएंगी, थोड़ा सा ध्यान दोगे तो चीजें अपने आप समझ आ जाएंगी, कैसे होगा, कहां से होगा। अरे टाइम हो गया, टाइम हो गया, टाइम हो गया, हमें पता ही नहीं लगा, है ना। चलो करवाएं स्टार्ट। अच्छा अच्छा, अगर आपको याद हो alpha plus alpha square plus beta square का, alpha square plus beta square का भी अभी फॉर्मूला लिखवाया हमने, क्या लिखवाया है, वो लिखवाया अल्फा स्क्वायर प्लस में beta square is equal to alpha plus beta का होल स्क्वायर माइनस में टू अल्फा बीटा लिखवाया है, अभी लिखवाया है, जस्ट थोड़ी देर पहले ही लिखवाया है, है ना। अच्छा, इसका फायदा क्या है, देखो फायदा है वो भी बताएंगे, सभी चीज का हर थोड़ा थोड़ा फायदा होता है। यहां से, यहां से हमने बोला अगर अल्फा और बीटा है तो अल्फा प्लस बीटा वो किसके बराबर हो जाएगा, वो हो जाएगा माइनस का फोर बाई के के बराबर, और अल्फा इंटू बीटा करेंगे तो वो किसके बराबर हो जाएगा, वो भी फोर बाई के के बराबर हो जाएगा। Alpha plus beta sum of roots वो किसके बराबर होगा, negative of coefficient of x divided by coefficient of x square, मतलब minus four by k. And alpha into beta किसके बराबर होगा, अल्फा इंटू बीटा किसके बराबर होगा, वो होगा कांस्टेंट टर्म जो कि फोर है and divided by coefficient of x square जो कि क्या है, के है। ये क्लियर है सबको, ठीक है। तो भाई चलो निकालते हैं वैल्यू। अच्छा, अल्फा प्लस बीटा पता है, अल्फा इंटू बीटा पता है के की फॉर्म में, और ये हमारा फॉर्मूला है क्योंकि हमें alpha square plus beta square की वैल्यू पता है जो कि ये रही आपकी स्क्रीन पर 24। तो जैसा कि हमें वैल्यू पता है तो हमने यहां पे वैल्यू पुट कर दी कि भाई ये 24 है, ठीक है। अल्फा प्लस बीटा का whole square, alpha plus beta कितना है, माइनस फोर बाई के, इसकी वैल्यू पुट करेंगे तो ये कितना हो गया, माइनस का फोर बाई के का होल स्क्वायर माइनस में टू अल्फा इंटू बीटा है फोर बाई के, फोर बाई के, इसकी वैल्यू निकाल लेते हैं फटाफट, तो ये हो जाएगा twenty four is equal to sixteen by k square और ये हो जाएगा माइनस का एट के, क्लियर सभी को? अच्छा, इसको ना और सिंपल तरीके से अगर हम लिखें तो यहां से एट एट कॉमन आके तो ये बन जाएगा three is equals to two k square minus का एट बाहर निकला ना तो वन बाई के। अच्छा, इसको और फर्दर अच्छे तरीके से लिख सकते हैं, कैसे? एलसीएम ले लो ना। इसको हमने ऐसा कर दिया कि टू बाई के स्क्वायर या सिंपल थ्री माइनस का two by k square plus one by k is equal to zero. ये दोनों की दोनों टर्म्स कहां चली गई, ये भी इधर ये भी इधर, क्योंकि के स्क्वायर क्या है भाई, डिनोमिनेटर में है। इसको क्या करेंगे भाई, सिंपल करेंगे। सिंपल करेंगे तो ऐसा बन जाएगा। अच्छा, इसको सॉल्व करेंगे तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा थ्री के स्क्वायर माइनस का टू प्लस का के इज इक्वल टू जीरो, या फिर सिंपल सा थ्री के स्क्वायर प्लस में के माइनस का two is equal to zero. समझ आया सभी को? माइनस का, अच्छा ये ऐसा बनेगा, प्रॉपर लिख लेते हैं, थ्री के स्क्वायर प्लस में के माइनस का two is equal to zero. ये बन गई आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन। अब ये क्वाड्रेटिक, यहां से क्वाड्रेटिक इक्वेशन की बेस रखी जाती है। अब हमें क्या निकालना है भाई, के निकालना है, निकालो के, फैक्टराइजेशन मेथड लगेगा। कौन सा मेथड लगेगा? Factorisation method. Question क्या है? question है three k square three k square plus में के माइनस का two is equal to zero. Factors बना लो, बनाने तो आते होंगे। Three into two six, plus का आना चाहिए, तो ये तो क्लियरली जाहिर है कि प्लस का थ्री के माइनस का टू के माइनस का two is equal to zero. यहां से थ्री के बाहर आ गया, अंदर बचा के प्लस वन, इधर से माइनस का टू बाहर आ गया, अंदर बचा k plus one is equal to zero. यहां से दो फैक्टर्स बने, के प्लस वन इंटू में थ्री के माइनस का two is equal to zero. K की फिर दो वैल्यूज आ गई, एक बार ये पुट करेंगे जीरो तो के की वैल्यू आ गई माइनस का वन, एक बार ये करेंगे तो ये कितना हो गया टू बाई थ्री। कितना हो गया, या तो के होगा माइनस वन, क्या के की वैल्यू कितनी होगी टू बाई थ्री। आया समझ? अच्छा, कुछ और कंडीशन देख सकते हो भाई, के जीरो नहीं होना चाहिए। यहां पे सिर्फ एक ही कंडीशन है जब यहां पे क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल नहीं बनेगा ये, जब k not equal to zero, सिर्फ एक कंडीशन है के जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। हाँ, बाकी कुछ भी वैल्यू हो सकती है के की, तो के की दो वैल्यू है, एक है माइनस वन, एक है टू बाई थ्री। इसी question में दो टाइप हैं, तो ये लगा लो अपने आप में ही बड़ा ही जबरदस्त मजेदार प्यारा question है।
क्या किया, देखो सिंपल सा अल्फा प्लस बीटा निकाल लिया, अल्फा इंटू बीटा निकाल लिया। उसके बाद क्या किया, alpha square plus beta square की हमें वैल्यू गिवन थी, भाई वैल्यू गिवन थी 24 के बराबर, ठीक है, 24 पुट किया, बट फॉर्मूला लगा के alpha plus beta sum of zeros minus K by A का whole square minus two by four by K alpha into beta की वैल्यू लगाई और उसके बाद धीरे धीरे सॉल्व कर दिया। धीरे धीरे सॉल्व किया तो हमने देखा डिनोमिनेटर में के आ रहा है और वो भी स्क्वायर का, तो उसे क्या ले गए, न्यूमरेटर में ले गए, एलसीएम ले लिया। एलसीएम ले लिया तो उसके बाद तो फिर काम खत्म, उसके बाद तो काम क्लियर, ठीक है, सॉल्व करा, वो इक्वेशन बनी। उसके बाद धीरे धीरे फैक्टराइजेशन मेथड से के की वैल्यू निकाल ली, जो कि क्या आएगी, माइनस का one and positive two by three, positive का टू बाय थ्री। ये है इस question का आंसर और जबरदस्त question है, एक और प्यारा question, एक और न्यारा प्यारा अच्छा question, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट question, और ये आपका रिपीटेड क्वेश्चन है, बहुत अच्छा, इसको पांच स्टार मिले हैं। अच्छा, ये हमने ना जब हमने सेकंड लेक्चर दिया था बोर्ड के रिगार्डिंग, पहला लेक्चर था हमारा oneshot गया था इंट्रोडक्शन टू ट्रिग्नोमेट्री, और दूसरा जो लेक्चर गया था वो गया था कि भाई थ्री मार्क्स क्वेश्चंस कैसे करते हैं, है ना, प्रूफ वाले क्वेश्चंस कैसे करते हैं। सेकंड में ये question वहां करवाया गया था, वो question वहां से करवाया गया था, you can check it from there, और इसको खुद से ट्राई करोगे पहले तो ये, ठीक है। फाइव स्टार लगा रखे हैं बच्चे, देखो इस पर्टिकुलर question पे कितने स्टार लगा रखे हैं, पांच स्टार लगा रखे हैं, तो लगा लो इसकी इंपॉर्टेंस कितनी है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है इस question की, ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है। अब इस question में करना क्या है आप लोगों को, यहां पे जब आप इसको कंप्लीटली सॉल्व करोगे तो alpha to the power four in plus में beta to the power four आएगा, ऐसा कुछ आता है, तो इसकी वैल्यू निकालनी पड़ेगी। अब इसकी वैल्यू कैसे निकालोगे, इसकी वैल्यू से निकालने से भी पहले आपको alpha square plus beta square की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। इसकी वैल्यू बता रखी है बहुत बार, इसकी वैल्यू क्या होती है, इसकी वैल्यू होती है अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर माइनस में टू अल्फा बीटा, ठीक है, इसकी वैल्यू पता है। अब इसकी वैल्यू से ये वैल्यू निकलेगी, कैसे, ये होता है आपका alpha to the power four plus beta to the power four is equal to alpha square plus beta square का होल स्क्वायर माइनस में two alpha square beta square, ठीक है। अब ये चीज आपको इधर रखनी है, उसके बाद सॉल्व करनी है। ये question करवाया हुआ question है, ये question करवाया हुआ question है, जानबूझ के यहां पे डाला है फिर से, क्योंकि पॉलिनोमियल चैप्टर है, पॉलिनोमियल चैप्टर के अंदर इस question को होना ही चाहिए, बिल्कुल होना ही चाहिए। ये question वैसे तो डिजर्व करता है डायरेक्टली पांच मार्क्स, डायरेक्टली डिजर्व करता है पांच मार्क्स, बट चांसेस बहुत कम होते हैं इस question के आने के, बहुत कम। स्टैंडर्ड में तो मतलब, ओ सॉरी, बेसिक में तो मतलब ही नहीं बनता, बेसिक में तो मतलब ही नहीं बनता ये question आएगा, बट हाँ स्टैंडर्ड में हाँ चांसेस शायद बन जाएं, शायद पांच मार्क्स में, ठीक है, पांच मार्क्स में, चार मार्क्स में, सॉरी चार मार्क्स में शायद फिर भी दे दिया जाए ये question, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है और इसका सॉल्यूशन भी करवा रखा है। कहां पे आपको डिस्क्रिप्शन में यहां पे दिख जाएगा, लिंक भी हम, ठीक है, लिंक भी दिखेगा, नीचे की तरफ दिख जाएगा लिंक कि भाई कौन से कौन से हम उसकी बात कर रहे हैं, कौन से आ, ना, कौन से किसकी, कौन से लेक्चर की बात कर रहे हैं, ठीक है, जहां पे हमने बताया भाई प्रूफ वाले, how to solve proof type questions, proof type questions, yes video भी वही है, ठीक है, ये करके फिर उसके बाद ये, ठीक है, इसको करना, ट्राई करना खुद से, ये जानबूझ के डाला गया है कि ताकि आप खुद करो, बाय चांस नहीं आता तो उसके लिए हम बता रहे हैं कि वो है वहां पे करवाया गया है, वहां पे आप जाके चेक कर सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं केस स्टडी की, जो कि इस चैप्टर में चांसेस होते हैं। एल्जेब्रा से एक केस स्टडी आती आती है, या तो पॉलिनोमियल से आ जाएगी, या क्वाड्रेटिक इक्वेशन से, या फिर एपी से आ जाएगी, ठीक है, या फिर किससे आ जाएगी, लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल से आ जाएगी, कहीं ना कहीं से तो बनेगी, ठीक है। तो हर एक चैप्टर की केस स्टडी करनी है और जरूरी है, ठीक है। चलिए, तो केस स्टडी नंबर वन आपकी स्क्रीन पर ये रही, देखते हैं कितने बच्चे इसको कर पाएंगे, ठीक है। चलिए, question क्या है? question है कि एन अस्थमा आसना, सॉरी अस्थमा नहीं है, आसन है। सिंपल भाषा में यह बोला गया है कि ना, ये पिक्चर भी दिखा रखी है, पिक्चर में ये बोला है कि ये ना आसन हो रहा है भाई, सारे ये सारे आसन ही हैं। जनरली आसन क्या आजकल आ, क्या है भाई, फिट होने के लिए आसन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। ये पूरी की पूरी स्टेटमेंट पढ़ लो, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट इतनी नहीं है, काम की थोड़ी बहुत है। क्या है, asana in the body posture originally still general term setting posture, हाँ ठीक है भाई, बोला क्या गया है, डिफरेंट डिफरेंट पोस्चर बनाए जाते हैं आसन करने के लिए। मैक्सिमम जो पोस्चर्स होते हैं वो ऐसे ऐसे या फिर ऐसे होते हैं, ठीक है। अब ये पोस्चर्स ऐसे हैं तो इनके बेसिस पे आपको कुछ सवाल पूछे गए हैं और ये रिप्रेजेंट किसको करते हैं, यहां पे देखिए जो इंपॉर्टेंट चीज है समझने वाली वो क्या है कि ये है one can observe that posture can be related to represent representation of a quadratic polynomial. क्या रिप्रेजेंट करते हैं, एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट पोस्चर्स, ये पोस्चर, ये पोस्चर, ये पोस्चर, अच्छा ठीक है, ये है तो है, तो आगे क्या, तो इनके बेसिस पे जरा question लगाइए, question लगाइए। तो पहला question क्या है भाई, पहला question क्या है, the shape of the pose is shown is. अच्छा ये जो पोज दिखा रहे हैं, ये दो लोग तीन लोग, ये जो पोज दिखा रहे हैं ये कौन सा पोज है, अच्छा मतलब शेप कौन सी है, ठीक है, पोज तो ठीक है, पोज कौन सा कर रहे हैं वो तो ठीक है, अब ये शेप क्या बन रही है, तो अगर आप थोड़ा सा इस पे ध्यान दो तो देखो ये ऐसा जा रहा है, ऐसे करके ये ऐसे जा रहा है, है ना, ये भी मैडम कुछ ऐसे करके ऐसे जा रही है, रेड इन मैडम पे दिखेगा नहीं, इन पे हमें थोड़ा सा येलो दिखाना पड़ेगा, व्हाइट दिखाना पड़ेगा, येलो दिखा देते हैं। ये मैडम जा रही है कुछ ऐसे, ठीक है, ऐसे करके जा रही हैं। अच्छा दिख ही नहीं रहा, ये भी नहीं दिख रहा, ग्रीन दिखा दे क्या, अब तो दिखेगा। ठीक है, ये मैडम भी कुछ ऐसी ही जा रही हैं, ये मैडम भी कुछ ऐसी ही जा रही हैं टेढ़े करके। ठीक है, तो ये बोला गया है कि भाई ये कौन सी शेप होती है, ये कौन सी शेप होती है? The shape of the pose shown is, क्या होता है भाई, पोज क्या है, क्या है, स्पाइरल है। स्पाइरल क्या होती है, स्पाइरल का मतलब पता है आप लोगों को? स्पाइरल नहीं है, स्पाइरल ऐसे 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 होता है, ठीक है, स्पाइरल नहीं है, स्पाइरल ऐसा होता है स्पाइरल। अच्छा अगर नहीं समझ आया तो समझाने की कोशिश करते हैं। स्पाइरल बाइंडिंग होती है, आप लोगों ने जब प्रोजेक्ट बनाओगे तो स्पाइरल बाइंडिंग करवाओगे, स्पाइरल की नोटबुक्स आती हैं, तो स्पाइरल मतलब ऐसा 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 होता है स्पाइरल, तो ये स्पाइरल बिल्कुल नहीं है। एलिप्स, एलिप्स का अगर आप देखो तो जो एग होता है वो एलिप्स की शेप में होता है, एलिप्स कुछ ऐसा होता है ऐसा। तो यार ये ना पूरा क्लोज तो हो ही नहीं रहा है, ये क्या हो रहा है, पूरा क्लोज तो हो ही नहीं रहा है, तो क्लोज तो नहीं है, ये क्लोज हो नहीं रहा है, तो ये आपका इलिप्टिकल भी नहीं है। ये क्या है, इलिप्टिकल भी नहीं है। मैंने बोला आपको नहीं पता कौन सी फिगर क्या होती है, बट हम प्रैक्टिकल व्यू से आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि स्पाइरल मतलब स्पाइरल बाइंडिंग, स्पाइरल बाइंडिंग मतलब ऐसे जो स्प्रिंग होती है वो स्पाइरल शेप में होती है। उसके बाद इलिप्टिकल, अब इलिप्टिकल तो मैक्सिमम बच्चों को पता होता है, जो हमारी अर्थ है वो इलिप्टिकल शेप में है, अंडाकार शेप में है, एग शेप में है। तो एग कैसी शेप में होता है, एग ऐसी शेप में होता है। थोड़ी सी फिगर खराब है हमारी, आ, समझ लेना, बस ऐसा सा है, ठीक है, कुछ ऐसा सा है। क्या ये इलिप्टिकल शेप है? इलिप्टिकल शेप छोड़ो, ये इलिप्टिकल का आधा है, कंप्लीट कहां बन रहा है, तो जब नहीं है तो लगा दिया क्रॉस। अब लीनियर, अब लीनियर का मतलब क्या होता है, लीनियर का मतलब होता है स्ट्रेट लाइन। अगर ये है ग्राफ तो लीनियर शेप कैसी होती है, बिल्कुल स्ट्रेट, बिल्कुल क्या है, स्ट्रेट। क्या ये स्ट्रेट है, कहीं से स्ट्रेट दिख रही है? स्ट्रेट भी नहीं है। तो जब तीनों में से कुछ नहीं है तो ऑब्वियस सी बात है, एक तो इसका आंसर है, तो आंसर क्या है, पैराबोला। और याद रखना ये जो शेप है ये पैराबोला की शेप है, और पैराबोला कैसा होता है, या तो ऐसा होगा या फिर इस तरीके से उठा हुआ होगा, या तो नीचे की तरफ ऐसे झुका हुआ होगा या ऊपर की तरफ उठा हुआ होगा, या ऐसा होगा या इधर की तरफ होगा। ठीक है, तो इसका आंसर क्या है, पैराबोला। ठीक है, अब ऑप्शंस के साथ लेके आए हैं, वैसे ऑप्शंस नहीं होने चाहिए, सीधा सीधा आंसर आना चाहिए कि भाई पैराबोला शेप है, पैराबोलिक शेप है। नेक्स्ट, नेक्स्ट question क्या है, the graph of the parabola opens downward if, अच्छा ठीक है, जो ग्राफ दिख रहा है वो पैराबोला है, ठीक है, ऐसा है। पैराबोला कहां जा रहा है, नीचे की तरफ जा रहा है, ऐसे की तरफ जा रहा है, नीचे की तरफ जा रहा है। ठीक है, अब ये जो पैराबोला की शेप होती है ये ऐसा है, ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी एक्स प्लस में सी। ठीक है, ये पैराबोला है और क्वाड्रेटिक इक्वेशन को शो कर रहा है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन, और क्वाड्रेटिक इक्वेशन एक पैराबोला को रिप्रेजेंट करती है। किसको रिप्रेजेंट करती है, पैराबोला को रिप्रेजेंट करती है।
यहां अब दो चीज हम सिखाते हैं आपको, सबसे इंपॉर्टेंट चीज सिखाते हैं। अगर ये डाउनवर्ड जा रहा है, अगर ये नीचे की तरफ जा रहा है, तो जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है वो क्या होगा, नीचे की तरफ जा रहा है तो वो नेगेटिव होगा, मतलब जीरो से छोटा होगा। डाउनवर्ड शेप क्या है यहां से बता भी देते हैं। अगर ए क्या है जीरो से छोटा है, देन पैराबोला इज डाउनवर्ड, वो क्या है डाउनवर्ड शेप में है। और अगर जीरो से बड़ा है तो क्या है अपवर्ड है, तो क्या है अपवर्ड। डाउनवर्ड का साइन नीचे, अपवर्ड का साइन ऊपर। ठीक है, दो चीजें समझा दी। अच्छा क्या है question, the graph of the parabola opens downward if, अगर डाउनवर्ड है, नीचे की तरफ खुल रहा है, तो बेसिकली ये डिपेंड करता है कोफिशिएंट ऑफ एक्स पे, sorry coefficient of x square पे, कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर पे डिपेंड करता है पैराबोलिक डाउनवर्ड होगा कि अपवर्ड होगा। डाउनवर्ड होगा तो ए क्या होगा, नेगेटिव होगा, नेगेटिव होगा तो जीरो के इक्वल तो हो नहीं सकता, ये नहीं हो सकता, इक्वल्स टू कभी नहीं आएगा, या तो ग्रेटर देन या लेस देन। लेस देन जीरो तो क्या होगा, डाउनवर्ड होगा, तो लेस देन जीरो कहां केस है, लेस देन जीरो ये वाला, मतलब option number C is the correct answer for second part. सभी को क्लियर हो गया। दो चीजें सीखी कि भाई जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल होता है वो पैराबोलिक इक्वेशन करता है, और जब आपका ए क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल में ए अगर पॉजिटिव होगा तो ऊपर की तरफ पैराबोला होगा, और अगर नेगेटिव की तरफ होगा तो नीचे की तरफ पैराबोला होगा। दो दो इंपॉर्टेंट चीजें। नेक्स्ट question आपकी स्क्रीन पर ये रहा, देखते हैं कितने बच्चे बता पाते हैं। बताइए बताइए आंसर बताइए। देखें दो का चलो हम मानते हैं कि शायद नहीं बता पाते, बट अब ये तो बता पाओगे, ये तो बता ही पाओगे। ठीक है, स्क्रीन पर दिख रहा है question. <clears throat> हाँ जी बताइए question क्या है। In the graph how many zeros are there for the polynomial. Polynomial के कितने जीरो हैं, ये तो हमने स्टार्टिंग में भी आप लोगों को करवाया है कि भाई जितनी बार एक्स एक्सिस पर कट करेगा उतने जीरो हैं। एक यहां कट कर रहा है, दूसरा यहां कट कर रहा है, मतलब दो हैं, तो कितने जीरोस होंगे भाई? ऑप्शन नंबर, एक मिनट आ जाओ भाई, option number C is the correct answer, option number C is the correct answer. दो जीरोस हैं, कौन कौन से भाई? यहां अगर आप देखो तो ये जो दिख रहा है ये दिख रहा है माइनस टू कॉमा जीरो, और जो दूसरा वाला दिख रहा है ये कौन सा है, ये है फोर कॉमा जीरो। दो जीरोस हैं, वो भी लिख के बता दी भाई कौन कौन से हैं। ठीक है, दो जीरोस। जितनी बार पैराबोला या फिर कर्व एक्स एक्सिस पे कट करेगा उतने ही जीरो हैं। ठीक है, दो बार कट कर रहा है एक्स एक्सिस पे तो दो बार जीरो है, दो जीरोस हैं। अच्छा, the two zeros in the above shown figures are, कौन कौन से जीरो हैं? लो हमने फिगर ही बना दी थी, वैसे हमने दिखा भी दिया था। एक जीरो ये है और दूसरा जीरो क्या है, ये है। यहां पे x की वैल्यू कितनी है, x की वैल्यू है माइनस का टू, और इधर x की वैल्यू क्या है, इधर x की वैल्यू है पॉजिटिव का फोर।
दो जीरो है। और question में नेक्स्ट question ही प्रीवियस question से क्या है, कनेक्टेड है, प्रीवियस question से कनेक्टेड है। बोला क्या गया है, the two zeros in the above shown graph are, जो ग्राफ ये है इसमें क्या है भाई, एक बार तो x क्या है माइनस का टू है और एक बार x की क्या है पॉजिटिव का टू। भाई इधर की तरफ होगा तो क्या होगा नेगेटिव, उधर की तरफ क्या होगा पॉजिटिव होगा। तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट है, माइनस टू फोर, कौन सा ऑप्शन है बी। बाकी सारे क्या हो जाएंगे गलत, बाकी सारे क्या हो जाएंगे मिस गलत है। ठीक है, फिगर ही बता रही है कि भाई ए क्या है, यहां नेगेटिव होगा, ये माइनस का टू होगा और ये क्या है पॉजिटिव का फोर होगा। ठीक है, अगर नहीं भी दिखाई दे रहे तो यहां से तो पता लग रहा है ना कि ये भाई पॉइंट नंबर वन, ये पॉइंट नंबर टू, ये एक है, ये दो है, ये तीन है, ये चार है। यहां पे क्या होता है, यहां पे x क्या होता है पॉजिटिव होता है और इधर x क्या होता है भाई नेगेटिव होता है इस साइड। ठीक है, यहां से देखें तो राइट हैंड साइड में x positive, left hand side में x क्या हो जाएगा नेगेटिव। ठीक है, क्लियर है, दोनों पार्ट एक दूसरे से क्या थे कनेक्टेड थे। नेक्स्ट, हाँ ये है question काम का, इसके लिए दे, दिए जा सकते हैं आपको एक मिनट। अब ये देखते हैं कितने बच्चे कर पाते हैं। question क्या है, जिसको नहीं समझ आ रहा उसको बता भी देते हैं। हमें फाइंड करने हैं जीरो, सॉरी हमें फाइंड क्या करने हैं zeros of the polynomial quadratic. ठीक है, बोला क्या गया है, फोर रूट का थ्री एक्स स्क्वायर प्लस में फाइव एक्स माइनस में टू रूट थ्री, ये आपका एक पॉलिनोमियल है और इसके हमें जीरोस फाइंड करने हैं। और यहां पे आपका टाइम होता है स्टार्ट। देखते हैं कितने बच्चे इसको सॉल्व कर पाते हैं, देखते हैं कितने बच्चे इसको सॉल्व कर पाते हैं, कितने बच्चे हैं जो इस question को बिल्कुल जबरदस्त तरीके से सॉल्व करेंगे। नो डाउट अच्छा question है ये भी, अच्छा प्यारा जो लगा लो। ठीक है, हाँ जी बताइए, thirty seconds. Four into root three x square plus में फाइव एक्स माइनस का टू रूट थ्री। सिंपल क्या करना होता है, coefficient of x square and constant term को मल्टीप्लाई करना होता है, उसके बाद उनके फैक्टर बनाने होते हैं। फैक्टर करके क्या आना चाहिए भाई, फाइव आना चाहिए। देख लो four into two eight, eight into three कितना हो जाता है ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर के फैक्टर बनाओ, आना क्या चाहिए, आना क्या चाहिए भाई फाइव आना चाहिए। टाइम हो गया फिनिश। ठीक है, तो यहां पे बताएं, देखो 24 ये तो बता ही दिया हमने कि 4 इंटू रूट थ्री इंटू में टू इंटू में रूट थ्री, ये कितना बन जाएगा 8 इंटू थ्री, ठीक है, एट इंटू थ्री कितना हो जाता है, ट्वेंटी फोर। अच्छा, यहीं पे ज्यादा मेहनत करने की भी जरूरत नहीं पड़ी, ज्यादा मेहनत करने की भी जरूरत नहीं पड़ी। यहां पे क्या आ रहा है, माइनस का साइन आ रहा है, यहां पे माइनस का, यहां पे माइनस का, ठीक है। आना क्या चाहिए, पॉजिटिव का फाइव आना चाहिए। एट और थ्री को मल्टीप्लाई करोगे तो फाइव आ जाता है, है ना। तो यहां पे मतलब इस फाइव एक्स को हम माइनस का एट एक्स और क्या लिख सकते हैं, देखो ये हो जाएगा four root three x square. Five की जगह हम क्या पुट कर सकते हैं, यहीं पे बड़े अच्छे तरीके से यहीं पता लग गया, ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ी। ये क्या हो गया, प्लस में एट एक्स और माइनस में थ्री एक्स, ठीक है, प्लस में एट एक्स माइनस में थ्री एक्स करेंगे तभी जाके फाइव एक्स होगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तभी जाके माइनस का ट्वेंटी फोर होगा, ठीक है। और इधर क्या आ जाएगा, इधर आएगा माइनस का, माइनस का टू रूट थ्री। अब यहां से सॉल्व करना is much more easier task. Four common आ गया, अच्छा फोर एक्स कॉमन आया, फोर एक्स कॉमन आया, अंदर की तरफ क्या बच गया, रूट थ्री एक्स प्लस में टू। इधर क्या है, माइनस का थ्री कॉमन आएगा, अंदर की तरफ क्या बचेगा, माइनस का रूट थ्री आएगा, माइनस का रूट थ्री बाहर आएगा, अंदर की तरफ क्या बचेगा, रूट थ्री एक्स प्लस में टू, ठीक है। दो बनेंगे, एक बनेगा फोर एक्स माइनस का रूट थ्री और दूसरा बनेगा रूट थ्री एक्स प्लस में टू, दो चीजें बनेंगी। अच्छा अब यहां से क्या होगा, क्या निकालने हैं, जीरोस निकालने हैं। जीरोस मतलब पॉलिनोमियल जीरो के बराबर होना चाहिए, मतलब या तो ये जीरो होगा या ये जीरो होगा, हो गया खत्म। तो या तो फोर एक्स माइनस का रूट थ्री किसके बराबर होगा, जीरो के बराबर होगा, मतलब एक्स की वैल्यू कितनी होगी, रूट थ्री बाय फोर, या फिर दूसरा वाला रूट थ्री एक्स प्लस में टू, वो किसके बराबर होगा, जीरो के बराबर, मतलब एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, minus two by root three, जिसको हम क्या बोल सकते हैं, माइनस का two root three by three. तो जो दो रूट्स बनेंगे, जो जीरोस बनेंगे, वो बनेगा, एक तो बनेगा root three by four comma minus का two root three by three. ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। ये हमारे जीरोस हैं। क्लियर है सबको अच्छे से, बढ़िया तरीके से। चलिए, ये था आपका केस स्टडी। एक केस स्टडी शायद होमवर्क देना चाहिए, है ना, एक केस स्टडी आपकी होमवर्क है। ये पूरी की पूरी केस स्टडी आप लोग ट्राई करना खुद से करने की, हम कोशिश कर सकते हैं आपको होमवर्क देने की, आप लोग ट्राई कर सकते हो खुद से करने की। तो ये सारा का सारा ये वाला केस स्टडी आपका होमवर्क है, ठीक है। सिंपल सा क्या फाइंड करना है, द जीरोस, ये होमवर्क है पूरा का पूरा, ठीक है। ट्राई करना योरसेल्फ वाला केस स्टडी है, ठीक है। सिंपल सी हेल्प थोड़ी सी कर देते हैं कि भाई कैसे करोगे, कहां से करोगे, कैसे करोगे, ठीक है। The zeros of the polynomials whose graph is given are, ये भाई पॉलिनोमियल है, ग्राफ क्या है, पैराबोला है, इसके ग्राफ गिवन है। अच्छा यहां पे एक पॉइंट दे रखा है, दूसरा पॉइंट दे रखा है यहां, ये है हमारा जो पॉइंट दिख रहा है, अगर आपको नहीं दिख रहा, अच्छा दिख भी रहा है शायद, ठीक है। ये जो पॉइंट है ये क्या है, माइनस टू कॉमा जीरो, फिगर में, ठीक है। और ये जो पॉइंट है ये क्या दिख रहा है, ये दिख रहा है एट कॉमा जीरो। ये क्या दिख रहा है, एट कॉमा जीरो। फाइंड क्या करना है, the zeros of the polynomial whose graph is given are. Zeros क्या क्या है भाई, एक माइनस टू है, एक एट है। होमवर्क दिया है, पहला question तो खुद ही करवा दिया हमने, है ना, ठीक है। अच्छा चलो ठीक है, आप लोग करना इसको, ठीक है, हो जाएगा। नेक्स्ट question, नेक्स्ट question क्या है, इसका भाई फिगर दे रखी है और बोल रखा है कि भाई क्या है इसका पॉलिनोमियल, कौन सा पॉलिनोमियल है। अब जैसा कि हमने बताया कि अगर ए क्या होगा, जीरो से छोटा होगा तब जाके डाउनवर्ड बनेगा, तब जाके क्या बनेगा, डाउनवर्ड बनेगा। और ये डाउनवर्ड ही पैराबोला है। अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखो तो ये जो पैराबोला है ये ऐसा है, ऐसा करके इधर की तरफ जा रहा है। तो यहां से जो जो एक्स स्क्वायर पॉजिटिव है, क्योंकि ये होता है a x square plus b x plus में सी, यही होता है, जो जो पॉजिटिव है वो तो पहले ही बाहर चले गए, मतलब ये पॉजिटिव है ये खत्म, ये पॉजिटिव है ये भी खत्म, ये भी खत्म, ठीक है। बचे दो ऑप्शन, कौन कौन से, एक तो बी एक तो डी, दोनों ही नेगेटिव हैं, दोनों के दोनों क्या हैं, नेगेटिव है। अब रूट्स एक है माइनस का टू, एक है पॉजिटिव का। अब दो नेगेटिव, एक नेगेटिव एक पॉजिटिव, तो अगर आप वैल्यू भी पुट करोगे ना दोनों में से किसी में भी, दोनों में से, अच्छा सॉरी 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 कौन सा, हाँ हाँ ठीक ठीक है, या तो डी करेक्ट होगा या बी करेक्ट होगा, ठीक है। अगर वैल्यू पुट करोगे ना तो ये कहीं से भी नहीं आएगा, सिर्फ और सिर्फ बी करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ बी करेक्ट आंसर होगा। वैल्यू पुट करके देख लेना, मैंने बोला x की वैल्यू अभी हम पीछे वाले question में पुट करके आए हैं, x की वैल्यू माइनस टू होनी चाहिए, x की वैल्यू क्या होनी चाहिए, माइनस टू। मतलब अगर किसी पॉलिनोमियल में x की वैल्यू मैं माइनस टू पुट करूं तो वो जीरो होना चाहिए। पुट करके देखना जरा, माइनस टू, माइनस टू जरा पुट करके देखना कि भाई ये पॉलिनोमियल क्या है, जीरो है, मतलब इसकी वैल्यू क्या आनी चाहिए, जीरो आनी चाहिए। जरा माइनस टू पुट करके देख लो, यहां माइनस करोगे माइनस, यहां माइनस करोगे प्लस, कहीं जीरो नहीं बन रहा, बट यहां करोगे जीरो बन गया, यहां माइनस करोगे तो जीरो बन गया। तो आपको चेक क्या करना है भाई, पॉलिनोमियल की वैल्यू जीरो हो जानी चाहिए जब x की वैल्यू क्या पुट की जाए, माइनस का टू पुट की जाए, या x की वैल्यू क्या पुट की जाए, एट, ठीक है। या तो एट पुट करेंगे या तो माइनस टू पुट करेंगे, क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी इस पॉलिनोमियल की वैल्यू, ठीक है। तो ये भी आप देखना, ट्राई करना, वैसे हमने बता ही दिया कौन सा करेक्ट है, ठीक है। उसके बाद अच्छा पॉलिनोमियल पता लग गया, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल कौन सा करेक्ट है भाई, बी करेक्ट है। बी करेक्ट है तो जब x की वैल्यू फोर होगी तब वैल्यू क्या आएगी वो बताना है। ये वाला होमवर्क ठीक है, ट्राई करना इन क्वेश्चंस को, ट्राई करना। और एक लास्ट एमसीक्यू question आपका जो कि आपकी स्क्रीन पर ये रहा, सबसे लास्ट, सबसे चहीता, सबसे प्यारा लास्ट एमसीक्यू question, जो कि आज का लास्ट question है। ठीक है, आज का लास्ट question है और सबसे अच्छा question तो नहीं बोल सकते, बट डिजर्विंग question है लास्ट में करवाने के लिए। डिजर्विंग, डिजर्व करते हैं ना, जैसे जैसे बोलते हैं ना, हाँ हाँ ये बच्चा है डिजर्विंग है कि इसको फर्स्ट आना चाहिए, ये वाला है। तो यही question ऐसा question है कि लास्ट में करवाने को डिजर्व करता है। हाँ भाई मैं हूं जो हूं question, ऐसा वाला, इतना भी नहीं बट ठीक है वाला question. ठीक है, अच्छा तो question देख लेते हैं। One if one roots of the polynomial f x, अच्छा एक हमें क्या गिवन है, फंक्शन गिवन है जो कि क्या है, फाइव एक्स स्क्वायर प्लस में थर्टीन एक्स प्लस में के। अच्छा बोला है कि एक रूट जो है पॉलिनोमियल का is reciprocal of the other. वाह, मतलब एक पॉलिनोमियल का, इस पॉलिनोमियल का अगर रूट एक अल्फा है तो दूसरा क्या है, वन बाय अल्फा है। तो हमें क्या निकालना है, के निकालना है। ठीक है, तो ये भी अच्छा question है। मैंने बोला इसके रूट्स हैं दो, एक है अल्फा एक है बीटा, बट जैसा कि बोला गया है कि एक रूट दूसरे का क्या है, रेसिप्रोकल, मतलब एक जो बीटा था वो वन बाय अल्फा बन गया, मतलब एक है अल्फा दूसरा है वन बाय अल्फा। तो यहां ज्यादा मेहनत करने की भी जरूरत नहीं है, के निकालना है ना तो प्रोडक्ट ऑफ जीरोस लगा दो। क्या लगा दो, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस। तो प्रोडक्ट ऑफ जीरोस लगाने से फायदा क्या होगा, फायदा ये होगा कि अल्फा इंटू बीटा एक्चुअल में सी बाय ए के बराबर होता है। सी क्या होती है, कांस्टेंट टर्म होती है। तो यहां पे जब हम प्रोडक्ट ऑफ जीरोस लगाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, alpha into one by alpha, जो कि किसके बराबर होगा, कांस्टेंट टर्म, मतलब सी बाय ए के बराबर होगा। और फिलहाल हमारे question में जो सी है वो है के, वो क्या है के, और जो ए है, ए क्या है, कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, वो क्या है, वो है फाइव, तो ये हो जाएगा के बाय फाइव। तो यहां से हम क्या बोल सकते हैं, one is equal to k by five, then what will be the value of k, k हो जाएगा आपका पांच के बराबर। के की वैल्यू कितनी हो जाएगी भाई, पांच। यहां से अल्फा और अल्फा क्या हो गया, cancel, one k by five, k कितना हो गया, पांच। तो यहां से करेक्ट आंसर क्या है, बी। ठीक है, यहां से करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी। तो यहां होता है आपका पॉलिनोमियल फिनिश। ठीक है, यहां आपका पॉलिनोमियल चैप्टर होता है फिनिश। यहां पे हमने लगभग पॉलिनोमियल चैप्टर का सब कुछ बता दिया। एक क्यूबिक पॉलिनोमियल जो कि आपके बिल्कुल भी सिलेबस में नहीं है, वो थोड़ा बहुत बताना बाकी था, बट कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम करेंगे। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट चैप्टर के साथ। चैप्टर बताना मत भूलना, चैप्टर हमें बता देना कि भाई कौन सा चैप्टर नेक्स्ट आपको लोगों को करना है, कौन सा आपको चैप्टर ऐसा लगता है कि आपके लिए वो ज्यादा जरूरी है और आ, करवाना चाहिए नेक्स्ट क्लास में। ठीक है, One Shot रिवीजन आपको करवाएंगे। बट तब तक के लिए bye bye, tata, take care and good night. और क्लास को लाइक करना मत भूलना और सब्सक्राइब करना भी मत भूलना, और लास्ट में कमेंट डाल, डालते जरूर जाना कि इसके बाद कौन सा। चलिए।